For more videos, press the subscribe button and also turn on the bell notifications to receive the updates directly in your device.
तो नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। मैं Vikas Nehra फिर से एक बार हाजिर हूं आपके लिए हमारे RHCE series का Session नंबर 4 लेकर। और आज के इस Session में हम बात करने वाले हैं Ansible Ad-Hoc Commands और Modules के बारे में। तो आज के इस Session में मैं पहले आपको बताऊंगा कि Ansible Ad-Hoc Commands क्या होते हैं, क्या उनको लिखने का सिंटैक्स होता है, उसमें कैसे हम Modules को डिफाइन करते हैं और कैसे हम different type of automation jobs के लिए Ansible Ad-Hoc Commands का यूज़ कर सकते हैं। आपको Ansible प्लेबुक लिखना सीखने से पहले Ansible Ad-Hoc Commands को कैसे यूज़ करना है ये सीखना ज़रूरी है। और आने वाले 2-3 सेशंस के अंदर हम Ansible Ad-Hoc Commands के ज़्यादातर Modules को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो आज के Session में सबसे पहले तो आपको जानने को मिलेगा कि Ansible Ad-Hoc Command क्या होती हैं, Ansible Modules क्या होते हैं, Ansible Ad-Hoc Commands का सिंटैक्स क्या होता है, और फिर मैं आपको प्रैक्टिकली कुछ Ansible Modules को यहाँ यूज़ करके दिखाऊंगा। मेरी कोशिश रहेगी कि 5 से 6 Ansible Modules को Ansible Ad-Hoc Commands के अंडर में मैं आपको रन करके दिखाऊं, Modules का यूज़ करके दिखाऊं Ansible Ad-Hoc Commands के थ्रू, और डिटेल में सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करके दूं। <clears throat> और साथ ही साथ मैं आपको ये भी सिखाऊंगा कि अगर किसी मॉड्यूल या कमांड का आपको यूज़ करने का तरीका नहीं पता है, आपको नहीं मालूम है कि ये मॉड्यूल किस लिए यूज़ होता है, तो कैसे आप उस मॉड्यूल के बारे में जानकारी जुटा पाएंगे और कैसे आप उसको यूज़ कर पाएंगे Ansible डॉक्यूमेंट के थ्रू, क्योंकि हर मॉड्यूल का डॉक्यूमेंटेशन अवेलेबल होता है Ansible के अंदर। तो डॉक्यूमेंटेशन को कैसे एक्सेस करना है, कैसे उसको रीड करना है, कैसे उसके अंदर दिए गए एग्जाम्पल्स और ऑप्शंस को यूज़ करना है प्रैक्टिकली, वो चीज़ भी मैं आपको साथ के साथ बताता हुआ चलूँगा। तो आज का जो Session है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप Session को पूरा देखिएगा। अगर आपको कोई ऐसी चीज़ है जो समझ नहीं आ रही है तो आप लाइव चैट के माध्यम से कमेंट करके मुझसे पूछ पाएंगे, लेकिन आप अपनी क्वेरीज को यहाँ पोस्ट कर पाएँ उसके लिए ज़रूरी है कि पहले से आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखा हो। अगर अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक ना किया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि आप अपनी क्वेरीज को भी पोस्ट कर पाएँ और आपको अपडेट्स भी समय से मिलते रहें। पिछले सेशंस में मैं ऑलरेडी आपको Ansible का ओवरव्यू दे चुका हूँ, मैं आपको इंस्टॉलेशन Ansible का कैसे करना है ये भी बता चुका हूँ, Ansible इन्वेंट्री फाइल्स क्या होती हैं, कैसे उनको लिखा जाता है वो भी आपको बता चुका हूँ, स्टैटिक इन्वेंट्री को कैसे लिखना है, क्या उसका यूज़ है, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। आने वाले टाइम में आपको डायनामिक इन्वेंट्री फाइल्स के बारे में भी मैं बताऊंगा। बेसिकली स्टैटिक और डायनामिक इन्वेंट्री फाइल्स के अंदर ये डिफरेंस होता है कि स्टैटिक इन्वेंट्री के अंदर जो चेंजेस हम करते हैं वो मैनुअली किए जाते हैं और जो चीज़ वहाँ लिख दी वो through out the operation same रहती है और उसी के हिसाब से आपका ऑटोमेशन जॉब परफॉर्म होता है। लेकिन कई बार हमें इस तरह की इन्वेंट्री फाइल्स चाहिए जहां लगातार हमारे एनवायरनमेंट में, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंज हो रहा हो। जैसे कि सपोज कीजिए हम कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं और वहाँ मल्टीपल नोड्स काम कर रही हैं, अचानक से ज़्यादा ट्रैफिक आ जाता है और ऑटो स्केलिंग की वजह से कुछ और नोड्स वहाँ ऐड हो जाती हैं, तो वहाँ उन नए ऐड होने वाले नोड्स की एंट्री हमारे पास पहले नहीं होती है इन्वेंट्री फाइल के अंदर, तो उसको कैसे हम मैनेज करते हैं उसके लिए डायनेमिक इन्वेंट्री का यूज़ किया जाता है। उसको मैं आपको आने वाले टाइम में बताऊंगा। आज के Session में और अगले दो तीन सेशंस के अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा Ansible Modules को कवर करने की कोशिश करेंगे और Ansible Ad-Hoc Command के थ्रू मैं उनका आपको प्रैक्टिकली यहाँ यूज़ करके बताऊंगा। I hope आपको मेरी आवाज़ अब सुनाई दे रही होगी। तो आज के Session से हम Ansible Modules और Ad-Hoc Commands की स्टार्टिंग कर रहे हैं और अगले दो तीन सेशंस तक ये कंटिन्यू रहेगा। और RHCE के अंदर पंद्रह से बीस मॉड्यूल ऐसे हैं जो अगर अच्छे से आपने कर लिए तो आपका सर्टिफिकेशन एग्जाम क्लियर हो जाएगा, क्योंकि इन्हीं का यूज़ वहाँ आपको देखने को मिलता है और ज़्यादातर जब आप लाइव एनवायरनमेंट में काम करते हैं तो यही वो मॉड्यूल्स हैं जो ज़्यादातर यूज़ होते हैं। तो अगर ये सारे मॉड्यूल्स आपने अच्छे से कर लिए तो आप 90 परसेंट काम कर लेंगे। बचा हुआ जो काम है, जो उन मॉड्यूल से अलग है, जो अलग मॉड्यूल्स हैं, उनको कैसे आप यूज़ करेंगे उसके लिए Ansible डॉक्यूमेंटेशन की हेल्प आपको कैसे लेनी है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और Ansible में क्योंकि हज़ारों मॉड्यूल हैं तो आप उन सारे जो दूसरे मॉड्यूल्स हैं उनको भी यूज़ करना सीख जाएंगे। तो चलिए अब मैं यहाँ मैं यहाँ से आपको सीधे लेकर चलूँगा मेरे डॉक्यूमेंट में। और आप यकीन मानिएगा इस डॉक्यूमेंट को बनाने में मुझे दो दिन का समय लगा है, बहुत ही मेहनत मैंने की है इसके लिए। और ये सारा कुछ जो भी मैं क्रिएट कर रहा हूँ डॉक्यूमेंटेशन, ये सब कुछ आपको अवेलेबल कराया जाएगा उन सभी लोगों को जो हमारे नए ग्रुप के मेंबर हैं, जो सीरियसली Ansible सीखना चाह रहे हैं और हमें सपोर्ट करने के लिए रेडी हैं। उन लोगों का अलग ग्रुप मैंने बना रखा है और यहाँ उन्हीं लोगों को हम स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करेंगे। तो यहाँ से अब मैं पहले स्क्रीन चेंज करूँगा और आपको सीधे यहाँ से लेकर चलना चाहूँगा मेरे डॉक्यूमेंट में। और यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि आज का जो Session है उसका एजेंडा क्या है। आज के Session में हम सबसे पहले बात करेंगे Ansible Ad-Hoc Commands की और Ansible Modules की। तो ये दोनों चीज़ें हम कवर करने की कोशिश करेंगे और ये आने वाले सेशंस में भी कंटिन्यू रहने वाला है। Ansible Ad-Hoc Commands की अगर मैं बात करूं तो जो Ansible Ad-Hoc Commands हैं उनको हम यूज़ करते हैं वन टाइम ऑटोमेशन जॉब्स के लिए, ऐसे जॉब जो एक ही बार हमें परफॉर्म करने हैं। लेकिन अगर कोई रेपिटेटिव जॉब है, रेपिटेटिव टास्क है, उसके लिए फिर हमें Ansible प्लेबुक्स का यूज़ करना होता है। तो Ansible Ad-Hoc Command और Ansible प्लेबुक दोनों ही आपको मेरे पीछे दिखाई दे रही होंगे डायग्राम में। आपको Ansible प्लेबुक लिखना आना ज़रूरी है, लेकिन उससे पहले आपको Ansible Ad-Hoc Command को कैसे यूज़ करना है उसकी नॉलेज होनी चाहिए। तो पहले इसीलिए हम Ad-Hoc Commands को कवर कर रहे हैं। और एक बार जब आप Ad-Hoc Commands पर अच्छे से अपना एक्सपर्टीज़ हासिल कर लेंगे, अच्छे से आपको पता चल जाएगा कि Ad-Hoc Command क्या है, कैसे आप इसको लिखते हैं, क्या इसका यूज़ है, उसके बाद आप आसानी से Ansible प्लेबुक्स भी लिख पाएंगे। क्योंकि प्लेबुक लिखने के लिए एक तो आपको YAML की नॉलेज होनी चाहिए और दूसरी आपको इन मॉड्यूल्स की नॉलेज होना ज़रूरी है जिनको कि हम Ad-Hoc Command के अंदर यूज़ कर रहे हैं। तो Ansible Ad-Hoc Command और Ansible प्लेबुक दोनों का डायग्राम जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि Ansible Ad-Hoc Command के अंडर में हम यहाँ मॉड्यूल यूज़ करते हैं hyphen option option hyphen M लगाकर, जैसा कि यहाँ यम मॉड्यूल हमने यूज़ किया है और यही मॉड्यूल हमने प्लेबुक के अंदर भी यूज़ किया है, अगर आपको डायग्राम में यहाँ दिख रहा होगा तो। तो अगर आपने Ad-Hoc Command को यूज़ करना सीख लिया, उसमें मॉड्यूल को कैसे यूज़ करना है, उसके अंदर जो यूज़ होने वाले ऑप्शन हैं उनको कैसे लिखना है, तो आप आसानी से फिर उसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं अपने प्लेबुक के अंडर में भी। तो जब हम प्लेबुक लिखेंगे तो तब आपको बहुत आसानी होगी अगर आपको Ansible Ad-Hoc Commands अच्छे से आती हैं तो। अब बात करते हैं कि ये Ansible Ad-Hoc Command है क्या। Ansible Ad-Hoc Command जो है वो यूएसआर के अंदर बिन के अंदर Ansible नाम की एक फाइल होती है जो कि एक कमांड लाइन टूल है और जिसका कि इस्तेमाल किया जाता है किसी भी सिंगल टास्क को ऑटोमेट करने के लिए एक या एक से ज़्यादा मैनेज नोड्स के ऊपर। Ad-Hoc Commands जो है वो क्विक होती हैं, आसानी से इस्तेमाल की जाने वाली होती हैं और ये रीयूजेबल नहीं होती। इसको उन टास्क के लिए यूज़ नहीं किया जाता जिनको एक से ज़्यादा बार हमें परफॉर्म करना हो, क्योंकि हमें फिर बार बार वही काम करना पड़ेगा और उसके लिए हर बार हमें कमांड एग्जीक्यूट करनी पड़ेगी। तो बेहतर है कि हम इसको उसी के लिए यूज़ करें जो सिंगल टाइम वाला टास्क है। अगर कोई रीयूजेबल टास्क है या रेपिटेटिव टास्क है उसके लिए फिर हम प्लेबुक्स का यूज़ करते हैं। Ansible Ad-Hoc Command में हम Ansible Modules का इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो Ansible Modules क्या हैं? Ansible Modules वो यूनिट ऑफ कोड हैं जिनकी मदद से हम किसी भी सिस्टम रिसोर्स को कंट्रोल कर सकते हैं और एग्जीक्यूट कर सकते हैं सिस्टम कमांड्स को। Ansible provide a module library. Ansible एक मॉड्यूल लाइब्रेरी प्रोवाइड करता है that can execute directly on remote host, जिसको कि हम डायरेक्टली रिमोट होस्ट्स पर एग्जीक्यूट कर सकते हैं कमांड या प्लेबुक के थ्रू। और आप चाहें तो अपने खुद के मॉड्यूल्स भी लिख सकते हैं, ये भी फ्लेक्सिबिलिटी आपको Ansible प्रोवाइड करने का काम करता है। तो Ansible मॉड्यूल अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पिक्चर में आपको दिख रहा होगा, यहाँ कुछ Ansible Ad-Hoc Commands हमने यूज़ कर रखी हैं और इन कमांड्स में, सारी ही कमांड्स में आपको एक चीज़ कॉमन दिखेगी कि ऑप्शन हाइफन एम के बाद हमने कुछ वर्ड्स यहाँ लिखे हैं, कुछ मॉड्यूल नेम्स हमने यहाँ लिखे हैं। तो यही जो नाम यहाँ आपको हाइफन एम के बाद दिख रहे हैं ये सारे मॉड्यूल्स हैं, जैसे कि यम मॉड्यूल है, शेल मॉड्यूल है, यूज़र मॉड्यूल है, जिसको कि मैंने ब्रैकेट में भी यहाँ हाईलाइट करके शो किया है। तो Ansible Ad-Hoc Command का अगर सिंटेक्स की हम बात कर लें तो सबसे पहले हम लिखते हैं उसमें Ansible, फिर हम लिखते हैं उसमें उस होस्ट ग्रुप का नाम जिस पर वो ऑटोमेशन जॉब हम परफॉर्म करने वाले हैं। उसके बाद हम हाइफन एम लगाकर उस मॉड्यूल का नाम लिखते हैं और मॉड्यूल्स जो हैं वो पहले से डिफाइंड हैं Ansible के अंडर में। और उसके बाद हाइफन ए हम लगाते हैं और कोट्स के अंडर में हम आर्ग्यूमेंट मेंशन करते हैं। आर्ग्यूमेंट का मतलब है की और उसकी वैल्यू। और ये जो आर्ग्यूमेंट है इसमें क्या क्या ऑप्शंस हम यूज़ कर सकते हैं, ये चीज़ पहले से मॉड्यूल के अंडर में डिफाइन होती है। मॉड्यूल में ऑलरेडी डेवलपर ने बता रखा है कि इसके अंदर में आपको क्या लिखना है आर्ग्यूमेंट के रूप में। तो अगर हम सिंटेक्स की बात कर लें, Ansible Ad-Hoc Command का अगर मैं आपको सिंटेक्स शो करने की कोशिश करूं तो यहाँ देखिए आपको दिख रहा होगा मेरे पीछे Ansible Ad-Hoc Command का जो सिंटेक्स है उसमें Ansible पहले लिखा जाता है, उसके बाद जो होस्ट ग्रुप है उसका नाम हम लिखते हैं, फिर हाइफन एम लगा के उस मॉड्यूल का नाम लिखते हैं, और ये मॉड्यूल उस जॉब से रिलेटेड होता है जो जॉब हम परफॉर्म करने वाले हैं। जैसे कि अगर कोई पैकेज हमें रिमूव या अपडेट या इंस्टॉल करना है तो उसके लिए यम मॉड्यूल हम यूज़ कर रहे हैं, और फिर हाइफन ए लगा के कोट्स के अं-, अंदर हम जो आर्ग्यूमेंट है वो पास करते हैं। तो <clears throat> यहाँ जो इसका सिंटेक्स बना वो ये बना कि हम Ansible लिखेंगे, उसके बाद हम ग्रुप का नाम लिखेंगे, फिर हाइफन एम लगाएंगे, फिर मॉड्यूल का नाम लिखेंगे, फिर हाइफन ए लगाएंगे और सिंगल या डबल कोट्स में हम आर्ग्यूमेंट पास करेंगे। तो ये पूरी जो कमांड है ये Ansible Ad-Hoc Command कहलाती है। वहीं आर्ग्यूमेंट जो है वो क्या है? आर्ग्यूमेंट जो है वो बेसिकली एक की और वैल्यू का पेयर है, मतलब एक की होगी और एक उसकी वैल्यू होगी। जैसे कि यहाँ हम जो यम मॉड्यूल यूज़ कर रहे हैं उसमें हम लिख रहे हैं नाम पैकेज का, एच टी टी पी डी है, स्टेट जो है लेटेस्ट है, इस तरीके से। अब सबसे पहले मैं यहाँ आपको Ansible का इंस्टॉलेशन करके दिखाऊंगा कोई बहुत तेज़ी से, और उसके बाद मैं यहाँ आपको Ad-Hoc Commands का यूज़ करके दिखाऊंगा, Modules का यूज़ करके दिखाऊंगा, और Ansible डॉक्यूमेंटेशन को आपको कैसे एक्सेस करना है, Modules के डॉक्यूमेंटेशन को वो यूज़ करके दिखाऊंगा। तो अब यहाँ से चलते हैं हम सीधे अपनी मोबा एक्सटर्म की स्क्रीन पर, और यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि ये जो मेरी मशीन है ये है Ansible कंट्रोल नोड या Ansible सर्वर, और ये जो मशीन है ये आर एच एल नाइन पर काम कर रही है। इस मशीन को हम कंट्रोल नोड की तरह यूज़ करने वाले हैं और सारा ऑटोमेशन जॉब इसी पर परफॉर्म करेंगे। जो ये मशीन है इसका स्टैटिक होस्ट नेम हमने पहले से सेट किया हुआ है। Host name C T L set hyphen host name से आप चाहें तो जो नाम देना चाहें वो नाम सेट कर सकते हैं। मैंने इसको नाम दिया है ansible hyphen server dot Nehra classes dot local. और दो और मशीनें हम यूज़ कर रहे हैं जो कि हमारी मैनेज नोड्स की तरह काम करने वाली हैं। तो हम सबसे पहले उनकी एंट्री कर लेते हैं अपनी होस्ट फाइल के अंडर में। हालांकि ये जो काम है ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको करें, आप चाहें तो ना करें। डीएनएस अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो इसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अब क्योंकि मेरे पास डीएनएस नहीं है तो मैं यहाँ सारी ही मशीन्स की एंट्री कर रहा हूँ ई टी सी होस्ट फाइल के अंदर, ताकि हम इनको नाम से भी पिंग कर पाएँ, इनको यूज़ कर पाएँ। एक बार हम कनेक्टिविटी चेक कर लेते हैं। देखिए नोड वन के साथ हमारी कनेक्टिविटी शो हो रही है और नोड टू मशीन के साथ भी हमारी कनेक्टिविटी शो हो रही है, तो हम आसानी से कम्युनिकेट कर पा रहे हैं।
उसके बाद हमें यहाँ Ansible का पैकेज इंस्टॉल करना होगा अपनी इस सर्वर मशीन में। तो D N F install hyphen Y Ansible hyphen core command में चला दूंगा, इससे Ansible का पैकेज हमारी मशीन के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा। और उसके बाद हम Ansible को वेरीफाई करेंगे कि इसका इंस्टॉलेशन हुआ या नहीं। तो उसके लिए आपको मालूम है Ansible hyphen hyphen version command हम चलाते हैं। पहले भी मैं आपको ये चीज़ बता चुका हूँ। मैं जानबूझ के दोबारा से ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूज़न ना रहे। अगर आपने आज पहली बार इस ट्रेनिंग का Session ज्वाइन किया है तो भी आप अपना काम आसानी से कर पाएँ। मैं चाहता इसको स्किप कर सकता था क्योंकि ऑलरेडी दो सेशंस में मैं ये चीज़ करके दिखा चुका हूँ। अब देखिए हम वेरीफाई करेंगे Ansible का वर्जन। तो Ansible hyphen hyphen version command हम चलाएंगे। Ansible का वर्जन है two point one point one two point two और यहाँ जिसकी कॉन्फ़िगरेशन फाइल है, जो डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन फाइल है, वो है ई टी सी के अंदर Ansible डायरेक्टरी के अंदर ansible dot C F G। चलिए अब यहीं अगर आपने एक चीज़ नोटिस की हो तो यहाँ जो एग्जीक्यूटेबल लोकेशन है वो दिखा रहा है यू एस आर बिन और Ansible। तो यहीं से वो सारा काम होना है। जब हम Ansible कमांड चलाते हैं तो यही वाली फाइल एग्जीक्यूट होती है। चलिए <clears throat> अब हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पहले एक यूज़र अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं। मैं Nehra Classes के नाम से एक यूज़र अकाउंट ऐड कर ले रहा हूँ और ये काम आपको सारी मशीन्स में करना होगा। मतलब ये यूज़र जो है सारी मशीन्स में प्रेजेंट हो तो ज़्यादा अच्छा है। हालांकि आप चाहें तो दूसरा यूज़र भी Ansible के, के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब इसको पासवर्ड अलोकेट कर देते हैं। तो मैं इसको जो पासवर्ड अलोकेट कर रहा हूँ वो है रेड हैट। इसके बाद इस यूज़र की एंट्री हम कर लेते हैं सूडोर्स फाइल में ताकि ये एडमिन जॉब भी परफॉर्म कर पाए। तो मैं यहाँ इसके लिए एको कमांड का यूज़ कर रहा हूँ। ई टी सी के अंदर अंदर सुडोर्स डॉट डी डायरेक्टरी में Nehra Classes नाम की फाइल बना रहा हूँ, उसमें इसकी एंट्री कर रहा हूँ। बिना पासवर्ड के सूडो कमांड के साथ ये सारे एडमिन जॉब परफॉर्म कर पाएगा। हालांकि आप directly V I sudo command चला के भी इसकी एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद हम स्विच कर जाएंगे इस यूज़र के अकाउंट में और यहाँ हम पासवर्ड लेस ऑथेंटिकेशन का यूज़ करने वाले हैं। लास्ट Session में मैंने आपको बताया था कि तीन तरीके से हम कम्युनिकेट करते हैं नोड मशीन्स के साथ। या तो हम की बेस्ड ऑथेंटिकेशन कर लेते हैं, यानी कि पासवर्डलेस ऑथेंटिकेशन। दूसरा है पासवर्ड बेस्ड, जिसमें कि हम ऑप्शन हाइफन के लगाते हैं और पासवर्ड मैनुअली मेंशन करते हैं। और तीसरा होता है इन्वेंट्री बेस्ड, जिसमें हम इन्वेंट्री में ही यूज़र का नाम और पासवर्ड मेंशन कर देते हैं। सबसे अच्छा तरीका होता है कि हम पासवर्डलेस ऑथेंटिकेशन कर लें। तो मैं यहाँ से S S H keys generate कर ले रहा हूँ Nehra Classes वाले यूज़र के लिए, और यहाँ जो इसकी पब्लिक की है उसको हम कॉपी कर देंगे ऑथराइज्ड अंडरस्कोर कीज़ के नाम से रिमोट नोड पर इस यूज़र की डायरेक्टरी में। लेकिन उससे पहले हमें उस नोड में जाना होगा और वहाँ हमें Nehra Classes वाला यूज़र अकाउंट ऐड करना होगा। तो हम यहाँ से एक बार जंप करके चले जाते हैं नोड वन के अंदर और इस मशीन में ओके, ये यूज़र वहाँ प्रेजेंट नहीं है एक्चुअली, कोई दिक्कत नहीं है, रूट से एस एस एच कर लेते हैं।
नोड वन, मैंने अलाउ किया हुआ है रूट यूज़र से लॉगिन, जनरली ये आर एच एल नाइन में डिसेबल्ड होता है। अब इसके बाद हम यहाँ इस मशीन में Nehra Classes वाला अकाउंट ऐड कर लेते हैं जल्दी से। पासवर्ड फिर उसको डिफाइन कर देंगे और सूडोर्स फाइल में भी इसकी एंट्री कर लेंगे। अब वापस आ जाते हैं और यहाँ जो हमने की जनरेट की थी अपने Ansible सर्वर पर Nehra Classes यूज़र के लिए, उसको हमें कॉपी करना होगा अब नोड वन वाली मशीन के अंदर। तो उसके लिए हम कमांड चलाएंगे S S H hyphen copy hyphen I D Nehra classes at the rate node one. Password के लिए प्रॉम्प्ट करेगा, पासवर्ड दे देना है और यहाँ से जो की फाइल है वो कॉपी हो चुकी है। अब आपका जो ये पासवर्डलेस ऑथेंटिकेशन है ये काम करेगा या नहीं, ये आपको एक बार क्रॉस वेरीफाई कर लेना है। तो आप यहाँ से एस एस एच करके देखेंगे अगर Nehra Classes वाले यूज़र से नोड वन वाली मशीन में, तो ये पासवर्ड के लिए आपको प्रॉम्प्ट नहीं करेगा, डायरेक्टली आपको अलाउ करेगा इस तरीके से। चलिए अब नोड वन के साथ हमारी पासवर्डलेस कनेक्टिविटी हो गई है, यानी कि की बेस्ड ऑथेंटिकेशन हमने कर लिया है। अब यही काम हम यहाँ से करने वाले हैं नोड टू वाली मशीन में। तो पहले नोड टू वाली मशीन में रूट यूज़र के अकाउंट से लॉगिन कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ भी एक Nehra Classes के नाम से हमें अकाउंट ऐड करना होगा। मैं नहीं चाहता हूँ कि डिफरेंट अकाउंट्स का मैं यूज़ करूँ, तो Nehra Classes नाम का यूज़र यहाँ नोड टू वाली मशीन में मैंने ऐड कर लिया। मैं चाहता तो तीन टर्मिनल्स ओपन करके ये काम कर सकता था मैं, लेकिन एक ही टर्मिनल का यूज़ करना चाह रहा हूँ, तो ये सारा काम मैं एक ही टर्मिनल से आपको दिखा रहा हूँ एस एस एच करके। सूडोर्स फाइल में भी एंट्री कर ली है। अब वापस आ जाते हैं अपने Ansible सर्वर में और यहाँ से अब हम कॉपी करने वाले हैं इसकी Nehra Classes यूज़र की पब्लिक की को ऑथराइज्ड अंडरस्कोर कीज़ के नाम से नोड टू वाली मशीन में Nehra Classes यूज़र की होम डायरेक्टरी में। फाइल कॉपी हो चुकी है। अब हम दोबारा से यहाँ वेरीफाई करेंगे कि क्या हम नोड टू वाली मशीन में Nehra Classes यूज़र से बिना पासवर्ड के लॉगिन कर भी पा रहे हैं या नहीं। तो देखिए हम लॉगिन कर पा रहे हैं, इसका मतलब जो पासवर्डलेस ऑथेंटिकेशन हमने किया था वो बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है। इतना काम हमने कर लिया। अब हम वापस आ जाते हैं अपने सर्वर में। आपको ध्यान रखना है कि कौन सी कमांड किस मशीन से चलानी है। अब इसके बाद यहाँ आपके पास दो तरीके हैं। अब क्योंकि हमें इन्वेंट्री की ज़रूरत पड़ेगी, तो या तो आप जो डिफ़ॉल्ट इन्वेंट्री फाइल है उसका यूज़ कर लें, या आप अपनी खुद की इन्वेंट्री फाइल क्रिएट कर लें, जैसा कि मैंने आपको पिछले Session में दिखाया था। तो अभी हम यहाँ जो Ansible की डिफ़ॉल्ट इन्वेंट्री फाइल है उसी का यूज़ करने वाले हैं, और उसको एडिट करने के लिए या तो आपके पास रूट एक्सेस होना चाहिए या आपके पास सूडो एक्सेस होना चाहिए। तो क्योंकि मैं ये काम Nehra Classes वाले नॉर्मल यूज़र अकाउंट से कर रहा हूँ, तो मैं सूडो लिख रहा हूँ और इस फाइल को वी आई एडिटर में ओपन कर ले रहा हूँ। सीधे इस फाइल के लास्ट में आ जाते हैं शिफ्ट जी दबाकर, और यहाँ एक ग्रुप बना लेते हैं डेव नाम का, और इसमें दोनों ही नोड मशीन्स की हम यहाँ एंट्री कर देते हैं कुछ इस तरीके से।
उसके बाद फाइल को सेव कर लेते हैं। अब हमने इन्वेंट्री फाइल भी अपनी बना ली है। अब ये जो इन्वेंट्री फाइल है सारे यूज़र्स के लिए काम करेगी जो भी Ansible का यूज़ करना चाह रहे होंगे। अब हम वेरीफाई करेंगे कि क्या ये जो एंट्री हमने की ये सही से काम कर भी रही है या नहीं। तो हम यहाँ इसको वेरीफाई करते हैं Ansible all hyphen hyphen list hyphen hyphen list hyphen hosts command चलाकर। तो यहाँ देखिए दोनों नोड मशीन्स की डिटेल्स हमें शो कर रहा है। इसका मतलब जो इन्वेंट्री फाइल में हमने एंट्री की है वो बिल्कुल सही से काम कर रही है। अब हम आगे चलेंगे और अब हम यहाँ से Ansible Ad-Hoc Commands और Modules का यूज़ करेंगे। तो यहाँ आपके इंस्टॉलेशन करने के बाद जब आपने अपनी मशीन में Ansible का इंस्टॉलेशन कर लिया तो सॉरी Ansible की बहुत सारी चीज़ें यहाँ साथ में इंस्टॉल हो जाती हैं। जो भी Modules वगैरह हैं उनके डॉक्यूमेंटेशन के साथ उनकी पूरी इन्फॉर्मेशन हमारी मशीन में यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी। अब मैं एक बार क्या करने वाला हूँ कि मेरी जो है मशीन से मैं इनका स्नैपशॉट ले लेता हूँ, क्योंकि आने वाले हर Session में हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं एक बार से पहले स्क्रीन चेंज करूँगा और यहाँ से मैं करता हूँ डिस्प्ले कैप्चर और यहाँ मैं इन रनिंग मशीन्स का ही स्नैपशॉट ले लेता हूँ ताकि आने वाले टाइम में हम सिर्फ इनको रिस्टोर करके अपना काम कर लें। तो यहाँ स्नैपशॉट मैंने ले लिया है हमारे सर्वर का, आपको देखिए यहाँ दिख भी रहा होगा। स्नैपशॉट मैंने ले लिया है हमारे नोड वन वाली मशीन का भी, और स्नैपशॉट मैंने ले लिया है हमारे नोड टू वाली मशीन का भी। चलिए अब हम वापस आ जाते हैं। मैं स्क्रीन चेंज करूँगा दोबारा से। अब हम सिंपली रिस्टोर करके वापस इसी स्टेट में आ जाएंगे जहां अभी तक हमने चेंजेस किए हैं अपनी इन मशीन्स के अंदर। अब अगर आपको प्रिंट करने हैं सारे डिफ़ॉल्ट Modules के नेम उनके डिस्क्रिप्शन के साथ, जो भी Ansible के Modules अवेलेबल हैं आपकी मशीन में इस वर्जन में जो आपने इंस्टॉल किया है Ansible का, तो उसके लिए आप ansible hyphen doc hyphen l यानी कि ansible hyphen doc hyphen l, hyphen l का मतलब है लिस्ट, ये कमांड चला सकते हैं। इससे जितने भी Modules आपकी मशीन में इंस्टॉल हुए जिनका आप यूज़ करना चाहते हैं उनके डिस्क्रिप्शन के साथ उनका नाम आप यहाँ प्रिंट कर सकते हैं, उसको लिस्ट कर सकते हैं। ये लगभग 64 या 65 Modules होंगे, लेकिन एक्चुअली Ansible के बहुत ज़्यादा Modules हैं। तो यहाँ अभी वो हैं जो इस वर्जन के साथ हमें यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट देखने को मिलते हैं। अब सपोज कीजिए कि आप काउंट करना चाहते हैं कि भाई कितने Modules ऐसे हैं जो अभी मेरी इस मशीन में अवेलेबल हैं, तो उसके लिए आप यहाँ सिंपली फिल्टर लगा के डब्ल्यू सी हाइफन एल लगा दें इसी कमांड में, तो आपको यहाँ नंबर भी दिख जाएगा। टोटल 69 यहाँ जो Modules हैं वो हमें देखने को मिल रहे हैं।
चलिए अब हम आगे चलते हैं। अब यहाँ बहुत सारे इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स हैं जो आर एच ई एल नाइन में, आर एच सी एग्ज़ाम में हमें जिनका यूज़ देखने को मिलता है, या फिर रियल टाइम की भी मैं बात करूँ तो यही वो मॉड्यूल हैं जो बहुत ज़्यादा बार बार यूज़ होते हैं इंडस्ट्री में भी। तो जो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स हैं अगर उनके नाम की मैं बात करूँ तो कुछ नाम ऐसे हैं जो मैं यहाँ आपको दिखाना चाहूँगा। तो एक फ़ाइल मैं यहाँ बना लेता हूँ modules dot T X T के नाम से, और यहाँ इस फाइल में मैं सारे मॉड्यूल्स एक एक करके मेंशन करता हुआ चलूँगा। देखिए जो पहला मॉड्यूल है वो है कॉपी मॉड्यूल, जिसकी हम बात करेंगे अभी आज के Session में। फिर हम बात करेंगे कमांड मॉड्यूल की, फिर हम बात करेंगे रॉ मॉड्यूल की, फिर हम बात करेंगे शेल मॉड्यूल की, फिर हम बात करने वाले हैं फेच मॉड्यूल की, फिर हम बात करने वाले हैं गेट यूआरएल मॉड्यूल की। उसके बाद आने वाले सेशंस में, यानी कि जो नेक्स्ट Session होगा और उसके बाद जो सेशंस हम कंडक्ट करेंगे, उनमें कुछ और मॉड्यूल ऐसे हैं जिनको हम इंक्लूड करेंगे। जैसा कि फिर हम नेक्स्ट Session में बात करेंगे लाइन इन फाइल मॉड्यूल की, फिर रिप्लेस मॉड्यूल की, फाइल मॉड्यूल की, यूज़र मॉड्यूल की, ग्रुप मॉड्यूल की, yum module, package module, stat module, mount module, setup module, और इसके अलावा भी तीन चार मॉड्यूल्स और मैं यहाँ कवर करने की कोशिश करूँगा आने वाले सेशंस में। तो लगभग 20 मॉड्यूल ऐसे हैं जो हम यहाँ बाकायदा प्रैक्टिकली कवर करने वाले हैं। इसके अलावा जो मॉड्यूल्स हैं, हालांकि वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं हैं, उनको आप खुद जो है प्रैक्टिस करके देखिएगा, और अगर कहीं आपको दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं हमारे ग्रुप में। हमारा जो नया ग्रुप है उसमें मैं आपको पूरा सपोर्ट प्रोवाइड करूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट। बाकायदा अगर आपको कोई इशू आ रहा है तो रिमोटली आपकी मशीन को एक्सेस करके भी मैं आपकी हेल्प कर दूंगा। तो यह वो फाइल है जो मैंने बना ली है कि हम कौन-कौन से मॉड्यूल्स को स्टडी करने वाले हैं आज और अगले दो तीन सेशंस के अं-, अंदर। अब इन मॉड्यूल्स को आपको यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको प्रैक्टिकली यहाँ दिखाने वाला हूँ। Ansible Modules का यूज़, और उसमें भी अगर हम बात करें सबसे पहले कि कौन सा मॉड्यूल हम ले रहे हैं, तो जैसा कि मैंने अभी आपको लिस्ट में दिखाया, सबसे जो पहला मॉड्यूल है वो है कॉपी मॉड्यूल। तो अभी हम कॉपी मॉड्यूल की बात करने वाले हैं। अभी आप ये मान के चलिए कि आपको किसी भी मॉड्यूल को यूज़ करने का कोई तरीका नहीं पता है और आपको ये भी मालूम नहीं है कि Ansible Ad-Hoc Command में आप मॉड्यूल को कैसे यूज़ करेंगे। तो जो कॉपी मॉड्यूल है उसका काम क्या है? Copy module is use to copy the files from Ansible server to managed nodes. आपके Ansible सर्वर में अगर कोई फाइल मौजूद है और उस फाइल को आप कॉपी करना चाहते हैं अपनी मैनेज नोड्स पर, और N number of manage nodes हो सकती हैं, एक हो सकती है, दो हो सकती हैं, और एक हज़ार या एक लाख या इन्फिनिटी, उन सारी मशीन्स में एक ही बारी में उस फाइल को अगर आप अपने सेंट्रल सर्वर से कॉपी करना चाह रहे हैं मैनेज नोड्स की किसी लोकेशन में, तो उस काम के लिए आप इस कॉपी मॉड्यूल का यूज़ करते हैं। अब यहाँ एक <clears throat> एग्जाम्पल हम ले सकते हैं।
कि सपोज कीजिए हमारे पास है एक file Nehra classes dot T X T के नाम से, उस फाइल में कुछ लिखा हुआ है, सपोज कीजिए उसमें लिखा हुआ है Nehra Classes आर ऑसम, और उस फाइल को हम अपनी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी से कंट्रोल नोड की से कॉपी कर रहे हैं टीएमपी डायरेक्टरी में सारी की सारी मैनेज नोड्स के अंदर। तो ये काम हम कैसे करेंगे ये मैं अब आपको यहाँ प्रैक्टिकली करके दिखाने वाला हूँ। लेकिन उसके लिए पहले हमें यहाँ एक फाइल बनानी होगी Nehra classes dot T X T के नाम से। तो चलिए एक फाइल बना लेते हैं Nehra classes dot T X T के नाम से। फाइल मैं आपको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। देखिए इसमें मैंने लिख दिया है Nehra Classes आर ऑसम, हालांकि ये बात सच है, Nehra Classes तो ऑसम है ही। इसके बाद अब आप यहाँ से कैसे इस फाइल को कॉपी करेंगे सारी मैनेज नोड्स के अंदर टीएमपी डायरेक्टरी में, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और उसके लिए कोई आपको यहाँ रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं है, सिंपल सी एक Ad-Hoc Command है जो आप यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्योंकि Ad-Hoc Command जब आप लिखते हैं तो उसमें आप लिखते हैं Ansible, तो हम यहाँ लिख देंगे Ansible. बहुत ध्यान से आपको समझना है। उसके बाद जिस भी ग्रुप पर आपको ये कमांड चलानी है, जैसे कि मैंने डेव ग्रुप लिखा था तो मैं लिख दूंगा डेव, या अगर कुछ और भी ग्रुप है हमारी इन्वेंट्री फाइल में और सभी पे ये काम करना है तो उसके लिए मैं लिख दूंगा ऑल। तो Ansible लिखने के बाद आपको ग्रुप का नाम लिखना है और सारे पे ये काम करना है तो आप लिखेंगे यहाँ ऑल। उसके बाद आप यहाँ हाइफन एम लगाएंगे मॉड्यूल के लिए कि कौन सा मॉड्यूल हमें यूज़ करना है इस काम को करने के लिए। उसके बाद क्योंकि हम कॉपी मॉड्यूल का प्रयोग करने वाले हैं तो हम यहाँ लिखेंगे कॉपी, और ज़्यादातर जो मॉड्यूल्स हैं वो उसी काम के नाम के हिसाब से आपको देखने को मिलेंगे। और अगर आपको नहीं पता है कि इस काम को करने के लिए कौन सा मॉड्यूल है तो बाकायदा आप डॉक्यूमेंटेशन में उसको देख सकते हैं। ये ब्यूटी है, जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया। जैसे कि आप यहाँ अगर Ansible hyphen D O C hyphen L command चलाएंगे तो सारे मॉड्यूल्स आप लिस्ट कर सकते हैं। तो इसी तरीके से <clears throat> आपको पता चल जाएगा कि कौन सा मॉड्यूल मेरे इस काम के लिए अप्रोप्रिएट है। अब हमने यहाँ कॉपी मॉड्यूल को कॉल कर लिया। इसके बाद हम यहाँ हाइफन ए लगाएंगे आर्ग्यूमेंट के लिए और यहाँ सिंगल कोट्स या डबल कोट्स का हम प्रयोग करेंगे इस तरीके से। और इसके अंदर हमें क्या लिखना है ये चीज़ आपको बहुत ध्यान से समझनी है, क्योंकि हर मॉड्यूल के अंदर ये जो की वैल्यू पेयर है इसको यूज़ करने का तरीका अलग है। तो अब हमारे पास जो फाइल है, अब फाइल को जब हमें कॉपी करना होता है तो हमें बाकायदा उसकी सोर्स और डेस्टिनेशन की लोकेशन बतानी होती है। तो यहाँ जो हम फाइल कॉपी करने वाले हैं उसका सोर्स हमें बताना पड़ेगा और सोर्स के लिए हम लिखते हैं एस आर सी। अब ये एस आर सी ही क्यों आया? क्योंकि यही डेवलपर ने वहाँ सेट किया है। जब आप इस कॉपी मॉड्यूल का डॉक्यूमेंटेशन पढ़ेंगे तो आपको यहाँ पता चलेगा कि हाइफन ए आर्ग्यूमेंट के अंदर में कौन-कौन सी वैल्यूज़ ऑप्शंस आप यूज़ कर सकते हैं। तो एस आर सी लिख के मैं यहाँ लिखता हूँ Nehra classes dot T X T, और यहाँ टैब की काम नहीं करती है तो आपको मैनुअली इसको लिखना पड़ेगा इस तरीके से। फिर आप स्पेस देंगे और जो यहाँ दूसरी की वैल्यू है उसको यहाँ एंटर करेंगे। अब क्योंकि हमें यहाँ टीएमपी डायरेक्टरी में कॉपी करना है इसको, तो हम यहाँ डेस्टिनेशन के लिए लिखेंगे D E S T is equal to slash T M P. इस तरीके से हमें सोर्स और डेस्टिनेशन के पाथ्स को डिफाइन करना पड़ेगा। इसके बाद हम इस कमांड को एग्जीक्यूट करने के लिए एंटर प्रेस करेंगे तो ये फाइल यहाँ कॉपी हो जाएगी। हालांकि इसको नहीं पूछना चाहिए था, पता नहीं क्यों ये मुझे यहाँ पूछ रहा है कनेक्शन के लिए। कोई दिक्कत नहीं है, यस कर देते हैं। <clears throat> हालांकि पासवर्ड लेस ऑथेंटिकेशन हमारा सेट है तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखिए स्टेटस चेंज हो गया, येलो कलर में ये हमें शो हो रहा है 16 नंबर वाली नोड पर। तो यहाँ ये फाइल कॉपी हो चुकी है। अभी 17 नंबर वाली पर देखिए कि ये कॉपी होता है या नहीं। <clears throat> उसका स्टेटस अभी अब इसने हमें शो नहीं किया है। मेरी मशीन शायद हंग है 17 नंबर वाली। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, अभी हम इसको वेरीफाई कर लेंगे। <clears throat> एक बार मैं यहाँ दूसरा Session भी ओपन करने की कोशिश कर लेता हूँ। 192.168.1.17 नोड टू पर लॉगिन कर लिया है। और यहाँ अगर आपको येलो कलर में आउटपुट दिखता है तो येलो कलर का मतलब होता है कि स्टेटस चेंज हुआ है, मतलब जो काम आप करना चाह रहे थे वो हो गया है। अगर ग्रीन कलर में शो होता है इसका मतलब चेंजेस नहीं हुए हैं, लेकिन आपका जॉब जो है ऑलरेडी इंप्लीमेंट हो चुका है। और अगर रेड कलर में शो होता है तो इसका मतलब है कि कुछ एरर है, आपका जो ऑटोमेशन जॉब था वो परफॉर्म नहीं हो पाया है। अच्छा, इसका रीज़न ये है कि नोड वन और नोड टू के नाम से आ, हमने वहाँ इन्वेंट्री फाइल में एंट्री नहीं की थी, हमने आईपी एड्रेस मेंशन किया था, इसलिए इसने येस नो के लिए हमें प्रॉम्प्ट किया था। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, एक बार इसको कैंसिल करते हैं, दोबारा से इसको करेंगे। आ, मैं एक बार दोबारा से इन्वेंट्री फाइल ओपन कर लेता हूँ और यहाँ हम, क्योंकि हमने ऑलरेडी आईपी एड्रेसेस की जगह नाम यूज़ किए हैं तो हम यहाँ यहाँ नोड वन और नोड टू लिख देता हूँ। दोबारा से एक बार वेरीफाई करते हैं कि क्या ये रिजोल्व कर पा रहा है। देखिए नोड वन नोड टू यहाँ शो हो रहा है। और अब मैं दोबारा से एक बार ये कमांड चलाता हूँ फाइल को कॉपी करने के लिए।
देखिए अब देखिए, अब आप ध्यान से देखिएगा, नोड वन पे जो पहले ही परफॉर्म हो गया था जब हमने पिछली बार कमांड चलाई थी, तो इसलिए उस पर जो इसका स्टेटस है वो ग्रीन कलर में शो हो रहा है, यानी कि चेंजेस नहीं हुए हैं, लेकिन काम जो है वो ऑलरेडी पहले ही हो चुका था, इसलिए सक्सेसफुल आ रहा है रिजल्ट। और जो सेकंड नोड है इस पर काम पहले नहीं हो पाया था क्योंकि मैंने बीच में इंटरप्ट कर दिया था, तो ये येलो कलर में शो हो रहा है क्योंकि स्टेटस चेंज हुआ है और जॉब जो है वो परफॉर्म हुआ है। अब हम वेरीफाई करेंगे कि क्या जो फाइल है वो कॉपी हुई टीएमपी डायरेक्टरी में जो मैनेज नोड्स हैं उनमें या नहीं। तो ये जो नोड टू वाली मशीन है इसमें हम चले जाते हैं, C D slash T M P करके टी एम पी डायरेक्टरी में चले जाते हैं, लिस्ट करते हैं वहाँ फाइल्स को। तो यहाँ देखिए Nehra classes dot T X T के नाम से एक फाइल हमें देखने को मिल रही है। इस फाइल को ओपन करते हैं तो इस फाइल में आपको क्या देखने को मिलेगा आपको पता ही है, Nehra Classes आर ऑसम। और अगर आप इस फाइल की परमिशंस को यहाँ देखना चाहेंगे तो देखिए आपको क्या देखने को मिलेगा, Nehra Classes नाम के यूज़र ने इसको क्रिएट किया है, Nehra Classes ही उसका ग्रुप भी है। यही काम अगर आप अपने सर्वर से करना चाहते हैं, अब ये तो हमने बाकायदा वेरीफाई किया है जो नोड मशीन है उस पर जाने के बाद। अब यही काम अगर आप करना चाहते हैं अपने सर्वर से ही, मतलब अगर आप चाहते हैं कि मुझे हर बार नोड मशीन में जाके उसको वेरीफाई ना करना पड़े, तो क्या कोई ऐसा तरीका भी है जिसकी मदद से मैं अपने सेंट्रल सर्वर से ही उसको लिस्ट कर पाऊँ, उसको पता कर पाऊँ? तो बिल्कुल उसके लिए दूसरा मॉड्यूल आपको यूज़ करना होता है। तो मैं यहाँ उसको वो भी आपको बता देता हूँ। तो जो सेम कमांड है उसी का बिल्कुल आप प्रयोग करेंगे, यहाँ अलग से कुछ नहीं करना है। देखिए यहाँ आप लिखेंगे पहले Ansible, फिर ग्रुप का नाम और फिर हाइफन एम लगा के मॉड्यूल का नाम, और मॉड्यूल में इस बार हम कॉपी की जगह लिख देंगे कमांड, क्योंकि हम कमांड चलाने वाले हैं। हाइफन ए आर्ग्यूमेंट, और यहाँ कोट्स के अंदर हम वो कमांड चला देंगे जिससे कि हम फाइल को वेरीफाई कर पाएँ। तो मैं यहाँ L S hyphen L H slash T M P slash Nehra classes dot T X T लिख देता हूँ। तो जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूँगा, ये फाइल अगर वहाँ होगी टी एम पी डायरेक्टरी में तो ये हमें शो कर देगा। नॉन ज़ीरो रिटर्न एरर है, अभी ये कमांड जो हमने चलाई इसकी हेल्प से नहीं कर पा रहा। एक बार रो कमांड का यूज़ करते हैं। रो कब यूज़ करना है, कमांड कब यूज़ करना है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। कनेक्शन क्लोज्ड, एक मिनट दीजिएगा, मैं ज़रा इसको चेक करके आपको बताता हूँ।
Ansible all hyphen M, फिर हमने लिखा है कमांड, फिर लिखा है आर्ग्यूमेंट, और फिर हमने लिखा है यहाँ slash T M P Nehra classes dot T X T. देखिए कमांड में गलती थी एक्चुअली। नोड टू पर भी ये फाइल हमें दिख रही है टी एम पी डायरेक्टरी में, और नोड वन पर भी ये फाइल हमें देखने को मिलती है। अब इस फाइल के अंदर क्या लिखा हुआ है ये भी हम वेरीफाई कर सकते हैं। तो हम यहाँ L S hyphen L H की जगह कैट लिख सकते हैं। तो cat slash T M P slash Nehra classes dot T X T, और ये काम हम Ansible सर्वर से ही कर रहे हैं। तो देखिए Nehra Classes आर ऑसम लिखा है दोनों ही नोड्स पर टी एम पी डायरेक्टरी में जो ये फाइल कॉपी हुई है Nehra classes dot T X T के नाम से। चलिए अब यहाँ मैंने कमांड मॉड्यूल का यूज़ किया वेरीफाई करने के लिए। जब भी आपको कोई कमांड चलानी हो तो आप कमांड मॉड्यूल का यूज़ कर सकते हैं या रो मॉड्यूल का यूज़ कर सकते हैं। रो मॉड्यूल का यूज़ कब करना है और कमांड मॉड्यूल का यूज़ कब करना है वो दोनों ही मैं आपको बताऊंगा अभी थोड़ी देर के बाद, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप ये समझिए कि अगर आप कोई कमांड चलाना चाहते हैं और आपको मॉड्यूल नहीं पता कि किस मॉड्यूल से काम होगा तो आप कमांड मॉड्यूल का यूज़ कर सकते हैं। तो पहला जो ऑटोमेशन जॉब था वो हमने परफॉर्म किया, जिसमें कि हमें एक फ़ाइल को कॉपी करना था अपने सेंट्रल नोड से मैनेज नोड के अंडर में किसी डायरेक्टरी में। अब एक दूसरा एग्जांपल लेंगे, लेकिन उससे पहले क्योंकि मैंने आपको बताया था कि हमें डॉक्यूमेंटेशन पढ़ना आना चाहिए, तो यहाँ जो आर्ग्यूमेंट हमने यूज़ किए <clears throat> सॉरी जो आर्ग्यूमेंट हमने यूज़ किए हैं यहाँ इस कमांड में, जैसे कि सोर्स और डेस्टिनेशन, ये चीज़ मुझे कहाँ से पता चली? भाई मुझे भी तो कहीं से पता चला होगा, मैंने भी तो कहीं से पढ़ा होगा। अब सपोज कीजिए कोई नया मॉड्यूल बनाया डेवलपर ने, तो उसका किसी को भी नहीं पता है, तो आप उसको कैसे पता करेंगे? तो इसके लिए आपको Ansible का डॉक्यूमेंटेशन पढ़ना आना चाहिए। तो आप यहाँ Ansible हाइफन डी ओ सी लिख के मॉड्यूल का नाम अगर लिख देंगे, जैसे कि मुझे कॉपी मॉड्यूल की जानकारी लेनी है, तो उसका उस पर्टिकुलर मॉड्यूल का डॉक्यूमेंटेशन ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ इसको आराम से पढ़ सकते हैं कि इस मॉड्यूल का नाम क्या है, इसका यूज़ क्या है। देखिए यहाँ कॉपी मॉड्यूल जो है वो यूज़ होता है फाइल को कॉपी करने के लिए आपके सेंट्रल सर्वर से बाकी नोड मशीन, मशीन्स में। और यहाँ इसके साथ आप कौन-कौन से एट्रीब्यूट्स यूज़ कर सकते हैं, वो सारे एट्रीब्यूट्स यहाँ दे रखे हैं। अगर आप बैकअप लेना चाहते हैं आप बैकअप का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। तो हाइफन ए जो है वो एट्रीब्यूट्स के लिए है। तो वहाँ जो मैंने कोट्स के अंडर में जो चीज़ें लिखी हैं उनमें कौन-कौन से ऑप्शंस हम वहाँ यूज़ कर सकते हैं। वहाँ हम बैकअप नाम का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं, चेकसम नाम का कर सकते हैं, कंटेंट नाम का कर सकते हैं, डिक्रिप्ट नाम का कर सकते हैं, डेस्ट नाम का कर सकते हैं, जिसका कि हमने अभी किया भी है डेस्टिनेशन को डिफाइन करने के लिए। डायरेक्टरी मोड के नाम से कर सकते हैं, follow, force, group, local underscore follow, mode, mode का यूज़ होता है परमिशन के लिए, ऑनर डिफाइन कर सकते हैं, रिमोट सोर्स का यूज़ कर सकते हैं, वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा थोड़ी देर के बाद।
ऐसी लेवल जो है, मतलब ऐसी लिनक्स का लेवल क्या है उसके लिए कर सकते हैं, रोल के लिए कर सकते हैं, ऐसी लिनक्स के टाइप के लिए कर सकते हैं, ऐसी लिनक्स यूज़र के लिए कर सकते हैं। एस आर सी मतलब सोर्स हम डिफाइन करेंगे ही, तो इसका यूज़ तो होगा ही। अनसेफ राइट्स, वैलिडेट, तो ये सारे जो एट्रीब्यूट्स हैं हम वहाँ यूज़ कर सकते हैं। इनके बाकायदा एग्जाम्पल्स भी आप यहाँ लिस्ट कर पाएंगे। ऑनलाइन जो डॉक्यूमेंटेशंस हैं वो भी आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। सारे लिंक्स वगैरह यहाँ आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं। और देखिए एग्जाम्पल्स का कैसे यूज़ करना है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ इन्होंने शो कर दी हैं। तो बाकायदा अगर कोई भी मॉड्यूल है जिसकी जानकारी आपको नहीं है या नया मॉड्यूल है या आपने कभी यूज़ नहीं किया है, तो उसका सबसे अच्छा तरीका है कि आप उसका पहले डॉक्यूमेंटेशन पढ़िए, उसमें जो एग्जाम्पल्स दिए हैं उनको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कीजिए। और यही तरीका है। <clears throat> एक तरीका है कि आप जो है पढ़ें पहले और फिर प्रैक्टिस करें, और दूसरा तरीका है कि आप एटलीस्ट जैसे कि मैं बता रहा हूँ जो मैंने स्टेप्स बताए उनको फॉलो करें और प्रैक्टिस करें। तो प्रैक्टिस तो आपको दोनों ही सूरत में करनी है, लेकिन जो अच्छा तरीका है वो ये है कि कोई भी नया मॉड्यूल अगर है जिसकी आपको नॉलेज नहीं है तो उसका पहले डॉक्यूमेंटेशन पढ़ें, जैसा कि हम हेल्प मैनुअल पढ़ते हैं लिनक्स में भी किसी कमांड का। जब मैंने पहले सेशंस लिए थे आर एच सी एस के स्टार्टिंग के सेशंस लिए थे, तो मैंने आपको हेल्प मैनुअल पढ़ना सिखाया था <clears throat> और मैंने आपको बताया भी था कि अगर कोई नई कमांड है तो उसका आपको पहले हमेशा मैनुअल पढ़ना है, उसके बाद उसको यूज़ करना है। वही काम आपको यहाँ करना है Ansible में भी। अगर कोई ऐसा मॉड्यूल है जिसकी आपको कोई नॉलेज नहीं है तो आप उसका डॉक्यूमेंटेशन पढ़ेंगे। अब <clears throat> एक जॉब हमने परफॉर्म किया, अब एक और दूसरा जॉब है हमारे पास। अभी मैं कॉपी मॉड्यूल का ही इस्तेमाल करूंगा, दो तीन एग्जांपल लूंगा ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शंस इसके जो है आर्ग्यूमेंट के वो यूज़ करके दिखा सकूं। अगर आपको यहाँ कोई फाइल क्रिएट करनी है कंटेंट के साथ, अभी हमने क्या किया था, एक फाइल हमने पहले बनाई थी, कंटेंट पहले लिखा था, फिर हमने उसको कॉपी किया था फाइल को मैनेज नोड में। अब अगर आपको कंटेंट साथ में डिफाइन करना हो आर्ग्यूमेंट के साथ ही कमांड में ही, मतलब आप पहले उस फाइल को नहीं क्रिएट करके रखा है आपने, आप साथ के साथ ये काम करना चाहते हैं, तो वो काम आप कैसे करेंगे? मतलब आप एक फाइल कमांड में ही बना भी रहे हैं और उसको कॉपी भी कर रहे हैं अपनी मैनेज नोड्स के अंडर में, तो वो काम आप कैसे करेंगे वो मैं अब आपको बताने वाला हूँ। उसके लिए आप लिखेंगे Ansible, फिर ग्रुप का नाम ऑल लिख देते हैं सारी नोड्स के लिए, फिर हम यहाँ लिखेंगे हाइफन एम। हाइफन एम का मतलब आपको पता है, हाइफन एम का जो मतलब है वो है मॉड्यूल। फिर हम लिखेंगे कॉपी, क्योंकि कॉपी मॉड्यूल का यूज़ कर रहे हैं। फिर हम लिखेंगे हाइफन ए, ए का मतलब है आर्ग्यूमेंट, और फिर सिंगल कोट्स में हम लिखेंगे कंटेंट। कंटेंट का मतलब है कि आप क्या लिखने वाले हैं। अब कंटेंट में मैंने लिखा है Nehra Classes आर ऑसम, और फिर कहाँ इसको कॉपी करना है, डेस्टिनेशन लोकेशन हम उसकी डिफाइन कर देते हैं टीएमपी डायरेक्टरी में Nehra classes two dot T X T के नाम से। एंटर प्रेस करेंगे, यहाँ जो ये आपको कोट्स लगानी है ये बहुत ध्यान से लगानी है, इनकी वजह से कई बार ये कमांड एग्जीक्यूट नहीं हो पाती हैं। देखिए कॉपी होगी और येलो कलर में शो हुआ है, यानी कि स्टेटस चेंज हुआ है, बाकायदा जो जॉब आपने परफॉर्म करना चाहा था वो हो गया है। अब हम वेरीफाई करते हैं कि क्या ये फाइल वहाँ कॉपी हुई या नहीं। तो कैट कमांड का प्रयोग करते हैं और Nehra classes two dot T X T वाली फाइल को ओपन करते हैं। तो इस फाइल में देखिए हमें क्या देखने को मिलेगा, इसमें Nehra Classes आर ऑसम लिखा हुआ है। तो इस तरीके से आप आसानी से वेरीफाई कर सकते हैं कि आपने जो काम करना चाहा था वो हुआ या नहीं। तो येलो कलर अगर आपको दिख रहा है तो इस सक्सेसफुल है आपका जो जॉब है और चेंजेस इंप्लीमेंट हुए हैं। ग्रीन कलर में अगर शो हो रहा है तो इसका मतलब जो है ऑटोमेशन पहले ही सक्सेसफुल हो चुका था, लेकिन चेंजेस जो हैं वो क्योंकि पहले ही हो चुके थे इसलिए अब इंप्लीमेंट नहीं हुए। और रेड कलर में अगर कुछ यहाँ आपको देखने को मिलता है तो इसका मतलब है कि एरर है और आपको एरर को रेक्टिफाई करना है। अब एक और एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें कि हम एक फाइल को कॉपी करना चाह रहे हैं किसी ऐसी लोकेशन में जहां इस नॉर्मल यूजर Nehra Classes को एक्सेस नहीं है। जैसे कि सपोज कीजिए ओपीटी डायरेक्टरी में अगर ये Nehra Classes यूजर कोई फाइल कॉपी करना चाहेगा तो क्या होगा। तो उसके लिए कमांड चलाएंगे एंसिबल ऑल, यानी कि ग्रुप का नाम, हाइफन एम लगाएंगे मॉड्यूल के लिए, कॉपी मॉड्यूल का यूज कर रहे हैं, हाइफन ए का मतलब है आर्ग्यूमेंट, फिर सोर्स पार्ट डिफाइन कर रहे हैं तो Nehra classes dot T X T वाली जो फाइल हमने पहले बनाई थी उसको हम कॉपी करना चाह रहे हैं, कहाँ, मैनेज नोड्स के अंदर ओपीटी डायरेक्टरी में। तो जैसे ही हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ क्योंकि परमिशन नहीं है तो रेड कलर में एरर हमें देखने को मिलेगी, फेल्ड हो गया हमारा जो ऑटोमेशन जॉब था। कुछ इस तरीके से एरर हमें देखने को मिली है, not writable, बाकायदा बता भी रहा है कि एरर है क्या। अब इस एरर को आपको फिक्स करना है। तो यहाँ ये जो जॉब है ये परमिशन ना होने की वजह से इंप्लीमेंट नहीं हो पाया। तो यहाँ आपको नॉर्मल यूज़र को या तो परमिशन देनी होगी या आपको उसके लिए सूडो का यूज़ करना होगा। अब इस तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको डील करने के कई तरीके हैं। एक तो ये है कि आप रूट यूज़र का अकाउंट यूज़ कर लें, दूसरा ये है कि आप सूडो प्रिविलेज का यूज़ कर लें। तो रूट यूज़र से कैसे आप इस काम को करेंगे, तो उसके लिए आपको रूट का पासवर्ड पता होना चाहिए कि जो आपकी मैनेज्ड नोड्स हैं उनमें रूट का पासवर्ड क्या है, वो अगर आपको मालूम है तो आप आसान, आसानी से ये काम कर सकते हैं। तो आपको इस कमांड में ही ये बताना होगा Ansible को कि आप रूट यूज़र के अकाउंट से ये काम करना चाह रहे हैं, Nehra Classes से नहीं करना चाह रहे। तो आप उसके लिए हाइफन यू लगाएंगे, पहले लिखेंगे रूट और फिर हाइफन के लगाएंगे पासवर्ड प्रॉम्प्ट के लिए।
फिर ये आपसे रूट का पासवर्ड मांगेगा, तो आपको यहाँ जो रूट का पासवर्ड है और वो पासवर्ड सेम होना चाहिए सारी नोड्स में, वो आप दे देंगे और एंटर प्रेस करेंगे। तो अब ये फाइल जो है रूट के अकाउंट का यूज़ करेगी और कॉपी हो जाएगी ओपीटी डायरेक्टरी के अंदर। और क्योंकि येलो कलर में शो हुआ है स्टेटस, तो यहाँ देखिए स्टेटस चेंज हुआ है और दोनों ही नोड्स में ये फाइल कॉपी हो चुकी है और ओपीटी डायरेक्टरी में भी। अब क्योंकि हमने यहाँ रूट के क्रेडेंशियल्स का यूज़ किया, लेकिन ये सेफ प्रैक्टिस नहीं होती। Ansible वालों को जनरली हम रूट का एक्सेस नहीं देना चाहते क्योंकि उसकी वजह से क्या है सर्वर में कुछ और दूसरी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। अब यहाँ अगर आप इस कमांड को दोबारा चलाते हैं, क्योंकि ये ऑटोमेशन जॉब परफॉर्म हो चुका है एक बार, और इस बार हम बिना हाइफन यू और रूट लिखे इस काम को कर रहे हैं, तो ये काम हो जाएगा, जबकि पिछली बार हमें एरर देखने को मिली थी। तो उसके दो रीजंस हैं। पहला रीजन तो ये है क्योंकि ये ऑटोमेशन जॉब पहले ही हो चुका है तो सिस्टम ने चेक ही नहीं किया। अब इसको वहाँ फाइल दिखी तो इसने फिर इसको परफॉर्म ही नहीं किया। और अभी तक आर एच एल एट तक में क्या हुआ करता था, एक बार अगर आपने कोई Ansible Ad-Hoc Command चला दी तो जो टनल है वो 60 सेकंड्स तक बाय डिफॉल्ट ओपन रहती है उस पर्टिकुलर ऑटोमेशन जॉब के लिए, अगर आप उसको रीपरफॉर्म करना चाह रहे हैं तो। और इसका जो ऑप्शन है वो भी आपको फाइल के अंदर में देखने को मिलता है, कंट्रोल परसिस्ट के नाम से ये ऑप्शन वहाँ होता है। अब क्योंकि ये बिल्कुल एग्जैक्टली सेम काम था, सेम फाइल को सेम लोकेशन में कॉपी करना था, ऑलरेडी ये हो चुका है, तो इसलिए इसने जो है परमिशंस को चेक नहीं किया, इसने बोला हो चुका है, ऑलरेडी सक्सेस है। लेकिन क्योंकि यहाँ ये ग्रीन कलर में शो हो रहा है, इसका मतलब ये पहले ही हो चुका है, अभी नहीं किया है इसने इस काम को, तो ये हो गया। अब यहीं अगर आप कुछ और दूसरी तरीके का काम करना चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ इस फाइल को दूसरे नाम से कॉपी कर रहा हूँ ओपीटी डायरेक्टरी में, सपोज कीजिए मैं Nehra डॉट टी एक्स टी के नाम से इसको कॉपी करना चाह रहा हूँ, तो मैं लिखता हूँ Ansible, फिर ग्रुप का नाम, फिर हाइफन एम लगा के कॉपी मॉड्यूल, फिर हाइफन ए, फिर आर्ग्यूमेंट में मैं सोर्स डिफाइन कर रहा हूँ Nehra classes dot T X T, और डेस्टिनेशन में मैं ओपीटी डायरेक्टरी में इसको कॉपी कर रहा हूँ Nehra डॉट टी एक्स टी के नाम से विदाउट रूट यूजर के अकाउंट के। तो देखिए अब जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूंगा तो ये फेल्ड शो करेगा स्टेटस को, क्योंकि ये जो जॉब है डिफरेंट है, इसमें ये दूसरी फाइल हमें क्रिएट करनी है, और क्योंकि जो नॉर्मल यूज़र है Nehra Classes उसको, उसको वहाँ परमिशन नहीं है, तो हमें इसको कॉपी करने के लिए या तो रूट यूज़र का अकाउंट यूज़ करना होगा या फिर हमें यहाँ सूडो प्रिविलेज का यूज़ करना होगा। अब सूडो प्रिविलेज आप कैसे यूज़ करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। अब ये जो कमांड आपने चलाई, इसी कमांड में आपको सूडो डिफाइन करना है, और दूसरी चीज़ ये है कि सूडो एक्सेस आपके पास इस यूज़र के लिए होना चाहिए, इसीलिए मैंने सूडोर्स फाइल में इन यूज़र्स को, Nehra Classes वाले यूज़र्स को हर एक मशीन में ऐड किया था पहले ही। तो आप इसी कमांड में लास्ट में पहले लिखेंगे हाइफन बी, हाइफन बी का मतलब है बिकम, और फिर आप यहाँ कौन सा मेथड फॉलो करना चाह रहे हैं उसके लिए आप यहाँ ऑप्शन लिखेंगे hyphen hyphen become hyphen method और उसके बाद लिखेंगे सूडो। तो हाइफन बी है मतलब बिकम हो जाइए, और कौन सा मेथड यूज़ करेंगे मतलब दूसरे यूज़र को बनने के लिए सूडो। सूडो के थ्रू हम ये काम करने हैं और जैसे ही हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये, क्योंकि हमने नो पास डब्ल्यू डी किया हुआ है सूडोर्स फाइल में, तो ये हमें सूडो पासवर्ड के लिए भी प्रॉम्प्ट नहीं करेगा। अगर हमने वहाँ नो पास डब्ल्यू डी ना किया होता तो हमें हाइफन के भी लगाना पड़ता और पासवर्ड भी देना पड़ता अपना नॉर्मल यूज़र का पासवर्ड। अब देखिए जो स्टेटस है वो चेंज हुआ है, येलो कलर में हमें आउटपुट देखने को मिलता है। दोनों ही नोड्स में ये फाइल कॉपी हो चुकी है जो कि पहले नहीं हो पा रही थी। और इस बार जो मेथड इसने यूज़ किया है वो है सूडोर्स फाइल वाला मेथड। अब यही काम अगर आप करना चाहें सूडो से करने का दूसरा एक और तरीका है, अगर आप कुछ ना भी मेंशन करें, जैसे कि सपोज कीजिए मैं इसी फाइल को सेम लोकेशन में file dot T X T के नाम से कॉपी करना चाहता हूँ। अब क्योंकि वहाँ परमिशन नहीं है Nehra Classes को और मुझे काम सूडो से करना है, तो मैं हर बार हाइफन बी और hyphen hyphen become method sudo ना लिख के हाइफन बी भी अगर लगा दूंगा तो ये बाय डिफॉल्ट समझ लेगा कि मैं सूडो का यूज़ करना चाहता हूँ। ये चीज़ पहले से पता होती है Ansible को, तो अगर आप हाइफन बी भी लगाते हैं तो ऑटोमेटिकली वो सूडो के थ्रू इस काम को करके दे देगा आपको। देखिए तो ये फाइल कॉपी हो गई। <clears throat> आप लोग अपना नाम जरूर कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि हम उन्हीं लोगों को स्टडी मटेरियल का एक्सेस देंगे जो लोग लाइव फीड में हमारे साथ जुड़ रहे होंगे। अब यहाँ आपको समझाने के लिए, आपको इस पर ज़्यादा अच्छी क्लैरिटी देने के लिए, अब क्योंकि यहाँ Nehra Classes वाले यूज़र को परमिशन नहीं थी, दो मेथड हमने यूज़ किए। एक तो रूट यूज़र का पासवर्ड का इस्तेमाल किया रूट के क्रेडेंशियल से, दूसरा सूडो वाला कॉन्सेप्ट हमने यूज़ किया। तो ये काम एक्चुअली हुआ कैसे? जो लॉगिन यूज़र है Ansible में वो तो Nehra Classes ही है, लेकिन कंट्रोल नोड में जाके जो Nehra Classes है इसने शेल चेंज किया होगा और इसने सूडो के थ्रू या रूट यूज़र के थ्रू शेल चेंज करके ये काम हमें करके दिया है, मतलब दूसरे अकाउंट का यूज़ किया है वहाँ पे। तो यहाँ ये काम एक्चुअली हो कैसे रहा है ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आपको कोई ऑटोमेशन जॉब परफॉर्म करने के लिए स्पेसिफिक अकाउंट का यूज़ करना होता है, और यहाँ इस तरह का काम आप जब ही करते हैं जब आपको वो काम किसी पर्टिकुलर यूज़र अकाउंट से ही करना हो। तो एक कमांड हम चलाते हैं यहाँ से, Ansible, फिर ग्रुप का नाम दे देते हैं डेव हाइफन एम, और मैं कमांड मॉड्यूल का यूज़ कर रहा हूँ और मैं आईडी कमांड चला रहा हूँ। तो अगर मैं डायरेक्टली एक बार पहले आपको दिखा देता हूँ, अगर मैं सिंपली आईडी कमांड रन करता हूँ तो देखिए क्या होता है। मेरी इस मशीन में मेरी यूज़र आईडी, मेरी ग्रुप आईडी और मेरे ग्रुप्स ये शो कर देता है। तो रिमोट नोड पर मैं ये इन्फॉर्मेशन प्रिंट कराना चाह रहा हूँ कि ये जो कमांड मैंने चलाई यहाँ, आईडी कमांड, उसका मुझे क्या आउटपुट मिलेगा। तो मैं सारी मशीन्स पर जो भी डेव ग्रुप में है उन पर आईडी कमांड रन कर रहा हूँ Ad-Hoc Command के थ्रू। तो यहाँ देखिए आउटपुट में इसने हमें क्या शो किया कि ये जो काम उधर हो रहा है किससे हो रहा है, Nehra Classes से। ये जो आईडी कमांड रन हुई है Nehra Classes वाले यूज़र ने की है, उसका ग्रुप भी Nehra Classes है और उसका जो एस Linux कॉन्टेक्स्ट है वो भी इसने हमें शो करके दिया है। वहीं अगर आप इसमें हाइफन बी लगा देते हैं लास्ट में तो देखिए क्या होगा। हाइफन बी लगाएंगे तो ये काम फिर सूडो के थ्रू होगा। तो हाइफन बी लगा देते हैं और यहाँ देखिएगा आप इस बार कि जो आईडी शो करेगा वो रूट की शो करेगा, क्योंकि इसने शेल चेंज कर दिया वहाँ। सूडो के थ्रू इसने रूट यूज़र के अकाउंट का यूज़ कर लिया है। और वहीं अगर आप अगर आप किसी स्पेसिफिक यूज़र से कोई काम कराना चाह रहे हैं, सपोज करिए आईडी कमांड रन कराना चाह रहे हैं, तो आप यहाँ लिखते हैं Ansible, फिर ग्रुप का नाम हाइफन एम, फिर कमांड, फिर हाइफन ए और आईडी कमांड क्योंकि हम रन कर रहे हैं, हाइफन बी लगा रहे हैं बिकम के लिए, और hyphen hyphen become hyphen user में मैं लिख रहा हूँ Vikas Nehra. Vikas Nehra जो अकाउंट है पहले ही प्रेजेंट है सारी मशीन्स में, तो यहाँ Vikas Nehra की आईडी हमें शो करके देगा। देखिए तो हाइफन हाइफन बिकम यूजर वाला जो ऑप्शन है वो हम जनरली यूज़ करते हैं जब कोई स्पेसिफिक टास्क हमें किसी दूसरे यूजर अकाउंट से परफॉर्म कराना हो, जैसे कि कोई एप्लीकेशन है उसे उसी यूजर से ही रन कराना है, तो ये काम तब किया जाता है। तो यहाँ आपको देखिए देखने को मिला होगा, आपको क्लैरिटी आई होगी कि जो लॉगिन यूजर है Ansible का वो डिफरेंट है, लेकिन जो काम एक्चुअली आपको करके दे रहा है रिमोट नोड पे वो डिफरेंट यूजर है, वो वो यूजर है जिसको आप स्पेसिफाई कर रहे हैं अपनी Ad-Hoc Command के अंडर में। अगर कोई रेपिटेटिव जॉब है जिसमें कि आपको सूडो या रूट का प्रिविलेज चाहिए तो आप बार बार हाइफन बी या हाइफन हाइफन बिकम यूजर नहीं यूज़ करते हैं। उस तरह के काम के लिए एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। आप Ansible की जो डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन फाइल है उसमें, या अपनी खुद की एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल आप बना सकते हैं, उसको as a default configuration file use कर सकते हैं, उसमें आप डिफाइन कर सकते हैं इस चीज़ को। तो हम यहाँ जो इसकी डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन फाइल है ईटीसी के अंदर में, Ansible के अंडर में, ansible dot C F G के नाम से, उसको सूडो कमांड के थ्रू ओपन करते हैं, क्योंकि इसके लिए आपको रूट एक्सेस की ज़रूरत होती है। इस फाइल में लास्ट में आ जाते हैं आर एच एल नाइन में। इस फाइल में आपको ऑप्शंस देखने को नहीं मिलते हैं, आप मैनुअली उनको डिफाइन करते हैं। हालांकि आप चाहें तो अगर फाइल को जनरेट करना चाहते हैं इस कमांड से कर सकते हैं, लेकिन आप अननेसेसरी कंफ्यूज ना हो, आप सिर्फ उन्हीं ऑप्शंस का यूज़ करें जो आपको आते हैं। तो इसके लिए यहाँ इन्होंने इसको और आसान बना दिया है, यहाँ से ऑप्शंस हटा दिए हैं, उनको हार्ड कोड कर दिया है। आप अपने ऑप्शंस यहाँ खुद मैनुअली डिफाइन कर सकते हैं। तो इस फाइल में हम कुछ ऑप्शंस यहाँ डिफाइन करेंगे प्रिविलेज एस्केलेशन वाले फ्लैग का यूज़ करते हुए। तो यहाँ बाकायदा स्क्वायर ब्रैकेट में हम लिखेंगे प्रिविलेज एस्केलेशन, मतलब कि आप एक्सेस को कैसे मैनेज करेंगे अगर आपको कोई हायर एक्सेस का टास्क परफॉर्म करना है।
तो इस कॉन्फ़िगरेशन फाइल के अंदर जो डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन फाइल है, यहाँ हम लिखते हैं become is equal to true. Become is equal to true लिखने का मतलब ये है कि आप उसको सूडो एक्सेस दे दीजिए। ये चीज़ मैंने आपको पिछले Session में भी बताई थी। प्रिविलेज एस्केलेशन वाला जो ऑप्शन है मैंने आपको यूज़ करके दिखाया था Ansible की कॉन्फ़िगरेशन फाइल में, जो कस्टम कॉन्फ़िगरेशन फाइल मैंने बनाई थी और उसको बाद में as a default configuration file के रूप में यूज़ किया था। अब यहाँ इसमें कुछ और भी ऑप्शंस हम चाहें तो यूज़ कर सकते हैं, अभी उनकी हमें ज़रूरत नहीं है तो उनको मैं कमेंट कमेंट आउट कर देता हूँ, लेकिन मैं मेंशन कर दूंगा। जैसे कि बिकम मेथड क्या है, तो सूडो, ये बाकायदा जो है आप डिफाइन कर सकते हैं। बिकम यूज़र कौन सा है, रूट, ये हालांकि आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपको पासवर्ड के लिए प्रॉम्प्ट करवाना है तो यस लिखेंगे यहाँ या ट्रू लिखेंगे, और बिकम आस्क पासवर्ड मतलब हम नहीं चाहते पासवर्ड के लिए बार बार प्रॉम्प्ट करें तो फॉल्स ही रहने देते हैं। अब इन तीनों ऑप्शंस को मैं कमेंट आउट कर रहा हूँ क्योंकि इनकी हमें ज़रूरत नहीं है। सिर्फ बिकम वाला ऑप्शन मैंने यहाँ डिफाइन कर दिया है, तो ये हमें हाइफन बी लगाए बिना भी वो काम करके दे देगा। तो डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन फाइल में हमने प्रिविलेज एस्केलेशन में डिफाइन कर दिया है बिकम वाला ऑप्शन। अब अगर आप कोई नॉर्मल कमांड भी चलाएंगे तो ये कमांड सूडो का यूज़ करके ही चलेगी। तो मैं करके दिखाता हूँ। देखिए लास्ट टाइम मैंने जब ये कमांड रन की थी तो इसने जो हमें आउटपुट शो किया था, आईडी जो शो की थी वो Nehra Classes वाले यूज़र की शो की थी। अब इसी कमांड को मैं दोबारा चला रहा हूँ तो ये क्योंकि इस बार सूडो का यूज़ करेगा बाय डिफ़ॉल्ट, तो ये हमें यहाँ रूट की आईडी शो करेगा। देखिए तो ये डिफरेंस है, ये चीज़ आपको शायद पहले पता नहीं होगी। अब ये सारा काम जो है सूडो के थ्रू कर रहा है, हाइफन बिकम वाले फ्लैग का यूज़ कर रहा है। अब चलिए एक और एग्जांपल ले लेते हैं, थोड़ा सा लंबा Session हो जाएगा। मेरी कोशिश यही है कि मैं कम से कम पांच मॉड्यूल्स तो जरूर कवर करूं आज के। <clears throat> Copy the files to manage node having specific permissions, ownership and group ownership. अब सपोज कीजिए आप एक फाइल को कॉपी करना चाह रहे हैं स्पेसिफिक परमिशंस के साथ, स्पेसिफिक ओनर को डिफाइन करते हुए, स्पेसिफिक ग्रुप को डिफाइन करते हुए अपनी नोड मशीन्स के अंदर, तो उसके लिए आप कैसे करेंगे? चलिए लिखते हैं Ansible, फिर ग्रुप का नाम, सारी मशीन्स पे करना है तो वो लिख देंगे, फिर हाइफन एम लगाएंगे, मॉड्यूल का नाम लिखेंगे। चलिए जी, इसके बाद हाइफन ए लगाएंगे और जो सोर्स फाइल है उसका पाथ डिफाइन करेंगे। अब क्योंकि हम उसी होम डायरेक्टरी में इसलिए हम सिर्फ Nehra Classes लिख रहे हैं। अगर किसी दूसरी लोकेशन में होंगे तो पूरा पाथ हम डिफाइन करेंगे, जो आपका आ, आ, कौन सा पाथ होता है, एब्सोल्यूट पाथ अगर जो होता है वो डिफाइन करेंगे। तो हमने सोर्स फाइल का पाथ डिफाइन कर दिया। अब हम यहाँ डेस्टिनेशन फाइल जो है, जो इसका पाथ है वो डिफाइन करेंगे। तो डेस्टिनेशन डायरेक्टरी है रूट यूज़र की होम डायरेक्टरी, जहां हम इसको कॉपी करने वाले हैं। तो dest is equal to slash root मैंने मेंशन कर दिया है। अब इसके बाद क्या परमिशंस के साथ मुझे इसको कॉपी करना है, तो मुझे रीड राइट एग्जीक्यूट तीनों परमिशन देनी है ओनर को, ग्रुप को रीड एग्जीक्यूट और जो अदर्स हैं उनको भी रीड एग्जीक्यूट। तो मोड में मैं लिखता हूँ जीरो सेवन जीरो जीरो, सारी परमिशंस मैंने डिफाइन कर दी। अब कौन इसका ओनर होगा और कौन इसका ग्रुप होगा वो भी मैं डिफाइन किए देता हूँ साथ ही साथ। तो ओनर में डिफाइन कर रहा हूँ Vikas Nehra यूज़र, ग्रुप में डिफाइन कर रहा हूँ व्हील, और कोट्स को क्लोज कर दिया है मैंने। अब जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूंगा ये फाइल इन स्पेसिफिक परमिशंस के साथ वहाँ कॉपी होगी रूट की होम डायरेक्टरी में जो आपकी रिमोट नोड्स हैं उनके अंदर। अब देखिए ये येलो कलर में शो हो रहा है, इसका मतलब फाइल कॉपी हो चुकी है। और हम इसको वेरीफाई करेंगे। अब अब वेरीफाई करेंगे, बाकायदा परमिशंस चेक करेंगे, और ये काम हम डायरेक्टली अपनी कंट्रोल नोड से ही कर सकते हैं। तो उसके लिए हम Ansible, फिर मॉड्यूल, फिर ऑल लिखेंगे, फिर मॉड्यूल का नाम लिखेंगे। मॉड्यूल हम कमांड मॉड्यूल यूज़ कर रहे हैं इस काम के लिए। हाइपन ए लगा रहे हैं आर्ग्यूमेंट के लिए, और परमिशंस को लिस्ट कर रहे हैं L S hyphen L H से, और बाकायदा इसका पाथ दे रहे हैं रूट के अंडर में Nehra classes dot T X T वाली जो फाइल हमने अभी कॉपी की है। एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए ये हमें बाकायदा दिखाएगा कि जो परमिशंस हैं वो है सेवन फाइव फाइव, जो ऑनर है वो है Vikas Nehra, और जो उसका ग्रुप है वो है व्हील। तो इस तरीके से आप स्पेसिफिक परमिशंस के साथ फाइल को कॉपी कर सकते हैं। अब यहीं इस फाइल के अंदर क्या लिखा हुआ है ये अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो ये भी आप पढ़ सकते हैं कमांड मॉड्यूल का यूज़ करते हुए। Ansible, फिर ग्रुप का नाम हाइफन एम, फिर कमांड मॉड्यूल यूज़ कर रहे हैं हाइफन ए, और हाइफन ए के अंदर में जो सिंपल कमांड हम आर्ग्यूमेंट के रूप में यूज़ कर रहे हैं वो मेंशन कर देते हैं कैट कमांड। सिंपली फाइल हमने ओपन कर ली है दोनों ही नोड्स में, उसमें लिखा है Nehra Classes are awesome. यहाँ आर सी जीरो लिख के आ रहा है। आर सी जीरो का मतलब होता है return code zero. Return code zero तब आएगा जब आपका काम जो है वो हो गया होगा, यानी कि जो चेंजेस आप करना चाह रहे हैं, जो ऑटोमेशन जॉब आप परफॉर्म करना चाह रहे हैं वो हो गया होगा। अदरवाइज अगर एरर आती है तो आर सी वन यहाँ लिख के आएगा। अब आप सपोज कीजिए अगली बार आप इसी काम को करते हैं दोबारा, लेकिन इस बार आप परमिशंस डिफाइन नहीं करते, आप सिंपली सोर्स और डेस्टिनेशन वाले जो पाथ हैं वो डिफाइन कर देते हैं। और इस बार कोई मोड या कोई ओनरशिप या ग्रुप ओनरशिप हम डिफाइन नहीं कर रहे हैं आर्ग्यूमेंट के अंदर में, आर्ग्यूमेंट के अंदर, और सिंपली एंटर प्रेस कर रहे हैं तो ये by default as it is उसको ले लेगा। और देखिए यहाँ सक्सेस शो कर रहा है ग्रीन कलर में, जो चेंजेस हैं वो, वो इंप्लीमेंट नहीं हुए हैं। और अगर आप लिस्ट करके देखेंगे तो देखिए सेम परमिशंस वगैरह यहाँ आपको देखने को मिलेंगी। तो यह ऐसा क्यों हो रहा है बार बार? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो Ansible है उसके अंदर आइडेम्पोटेंसी होती है। आइडेम्पोटेंसी का मतलब है कि वो काम ऑलरेडी हो चुका है तो उसको दोबारा उस तरीके से नहीं परफॉर्म किया जाएगा, जैसे पिछली बार था ऐसे ही उसको रखा जाएगा। तो इस चीज़ को बोलते हैं आइडेम्पोटेंसी, और यही ब्यूटी है Ansible की।
अब एक और एग्जांपल ले लेते हैं जिसमें कि मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे आप एक फाइल को एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन में कॉपी करेंगे अपनी मैनेज नोड्स के अंदर। अभी जो हम काम कर रहे थे उसमें हम फाइल को कॉपी कर रहे हैं कंट्रोल नोड से मैनेज नोड के बीच में। इस बार हम अगर मैनेज नोड की ही एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन में किसी फाइल को कॉपी करना चाह रहे हो तो कैसे करेंगे। सपोज कीजिए टीएमपी डायरेक्टरी में एक फाइल है हमारे कंट्रोल मैनेज नोड में और उसको हम ईटीसी डायरेक्टरी में कॉपी करना चाह रहे हैं, मतलब हमारे सर्वर से कुछ लेना देना नहीं है, उसी जो कंट्रोल नोड है उसी में एक लोकेशन से दूसरी पे आपको कॉपी करना है, जैसे आप सीपी कमांड का यूज करते हुए करते हैं। सीपी कमांड में हम एक ही मशीन में एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन में कॉपी करते हैं। तो सीपी कमांड वाला काम आप कैसे करेंगे कॉपी मॉड्यूल का यूज करते हुए, वो मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ। तो देखिए Ansible, फिर ग्रुप का नाम लिख देंगे, डेव ग्रुप हमने बना रखा है, हाइफन एम, फिर कॉपी मॉड्यूल हम इस काम के लिए यूज कर रहे हैं, लिखेंगे कॉपी। इसके बाद हम सोर्स वाला पाथ डिफाइन करेंगे सिंगल कोट के अंदर इस तरीके से, स्पेस दे देंगे और फिर डेस्टिनेशन मतलब कहाँ हम इसको कॉपी करने वाले हैं वो पाथ डिफाइन कर देंगे। उसके बाद ये काम हम कहाँ से करने वाले हैं, ये काम हम सेंट्रल नोड से नहीं करने वाले, ये हम करने वाले हैं मैनेज नोड के अंदर ही। तो उसके लिए हमें एक चीज़ लिखनी होती है, remote sources is equal to yes. तो हम ईटीसी के अंडर में जो रेड हैट रिलीज नाम की फाइल है आपके नोड मशीन में ही, सेंट्रल सर्वर की बात नहीं कर रहा हूँ, नोड मशीन में ही, उसको हम वहाँ से उठा के टीएमपी डायरेक्टरी में कॉपी कर रहे हैं। तो इस काम को करने के लिए remote source is equal to yes हमें लिखना होगा। अगर हम remote source is equal to yes नहीं लिखेंगे तो फिर ये हमारे कंट्रोल नोड वाली फाइल को ले लेगा। हम चाह रहे हैं मैनेज नोड की ही फाइल कॉपी हो, तो इस तरीके से हम इस जॉब को परफॉर्म कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ फिर शायद जो ये इसने हमें एरर दी है ये इन कोट्स की वजह से आती है, ये हमें यहाँ ध्यान से लगानी होगी। हाइफन ए नहीं लगाया मैंने एक्चुअली, सॉरी, हाइफन ए छूट गया था आर्ग्यूमेंट के लिए। चलिए बहुत ध्यान से आपको सारी कमांड चलानी है। देखिए येलो कलर में शो कर रहा है, इसका मतलब काम आपका हो गया और जो फाइल है वो कॉपी हो चुकी है। अब चलिए इसको वेरीफाई करके देखते हैं। तो टीएमपी डायरेक्टरी में लिस्ट करके देखते हैं रेड हैट रिलीज नाम की फाइल है हमारी मैनेज नोड्स में या नहीं। तो Ad-Hoc Commands के थ्रू ये काम कर लेते हैं। देखिए दोनों ही नोड्स में ये फाइल यहाँ कॉपी हो चुकी है टीएमपी डायरेक्टरी में, और इस फाइल के अंदर क्या लिखा होता है आपको पता ही है। मैं सबसे पहले यही काम आपको दिखाता हूँ हर Session में। चलिए इस फाइल को कैट कमांड का यूज़ करते हुए ओपन कर लेते हैं। तो दोनों ही नोड में इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, Red Hat Enterprise Linux 9.0 Plo ये लिखा हुआ है। तो इस तरीके से आप फाइल्स को कॉपी कर सकते हैं। एक और लास्ट एग्जाम्पल लेते हैं कॉपी मॉड्यूल का ही। अगर आपको किसी फाइल का बैकअप लेना हो नई फाइल को कॉपी करने से पहले, जब भी आप फाइल कॉपी करते हैं तो वो ओवरराइट हो सकती है। तो अगर आप चाह रहे हैं कि पहले उसका बैकअप हो जाए उसके बाद वो फाइल ओवरराइट हो, तो उस काम के लिए आपको क्या करना होगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ।
आप बैकअप कैसे लेंगे, तो Ansible, उसके बाद ग्रुप का नाम, फिर हाइफन एम, फिर कॉपी मॉड्यूल हम इसके लिए यूज़ करेंगे, हाइफन ए लगाएंगे आर्ग्यूमेंट के लिए। उसके बाद जो सोर्स है उसका पार्ट डिफाइन करेंगे, एस आर सी लिखेंगे आर्ग्यूमेंट के अंदर इस तरीके से, यानी कि Nehra classes dot T X T वाली फाइल को कॉपी करना है। कहाँ कॉपी करना है? रूट की होम डायरेक्टरी में कॉपी करना है। और यहाँ ये फाइल ओवरराइट होने से पहले बैकअप लिए, ले लिया जाए इस फाइल का, तो उसके लिए हम यहाँ लिखेंगे backup is equal to yes. तो यहाँ जैसे ही हम एंटर प्रेस करेंगे ये फाइल कॉपी होगी, उससे पहले उस फाइल का बैकअप ले लिया जाएगा जो फाइल वहाँ पहले से मौजूद थी। अब आप एक बार रूट के अंदर, रूट की होम डायरेक्टरी के अंदर जो जो फाइल्स हैं उनको लिस्ट करते हैं और वेरीफाई करते हैं कि क्या बैकअप वाली फाइल यहाँ जनरेट हुई या नहीं। तो Ansible Ad-Hoc Command से ये काम हम कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ ये फाइल जो है Nehra classes dot T X T के नाम से यहाँ हमें देखने को मिलती है। तो क्योंकि यहाँ अभी क्या हुआ था, फाइल ओवरराइट नहीं हुई थी, सक्सेस ये हमें शो कर रहा था, तो इसलिए यहाँ इसने हमें दूसरी वाली फाइल नहीं शो की। लेकिन अगर ओवरराइट होता तो ये इस फाइल को यहाँ बाकायदा उसका बैकअप ले लेता। चलिए अब बात करते हैं कमांड मॉड्यूल की। कमांड मॉड्यूल मैंने आपको बताया कि किसी कमांड को आपके टारगेट नोड पर एग्जीक्यूट करने के लिए कमांड मॉड्यूल का हम प्रयोग करते हैं। तो इसके लिए आपको आर्ग्यूमेंट में उस कमांड को मेंशन करना होता है जो आप परफॉर्म करना चाह रहे हैं। जैसे कि मुझे यहाँ अप टाइम कमांड चला के पता करना है कि हमारी जो नोड मशीन है कितनी देर से रन हो रही हैं। तो Ansible, फिर ग्रुप का नाम हाइफन एम, फिर कमांड मॉड्यूल यूज़ करेंगे, हाइफन ए लगाएंगे आर्ग्यूमेंट के लिए और कमांड में हम लिख देंगे, आर्ग्यूमेंट में लिख देंगे अप टाइम। तो यहाँ देखिए हमें अप टाइम शो हो जाएगा दोनों ही नोड मशीन्स का, बाकायदा उनका लोड एवरेज वगैरह भी शो कर देगा। इसी काम को करने के लिए हम रो मॉड्यूल का भी कई बार यूज़ करते हैं। तो देखिए यहाँ हम इस बार सेम काम को कर रहे हैं, लेकिन इसमें हम कमांड मॉड्यूल की जगह रो मॉड्यूल मेंशन कर रहे हैं। तो पहले Ansible, फिर ग्रुप का नाम, फिर हाइफन एम लगा के रो मॉड्यूल मेंशन किया है, हाइफन ए आर्ग्यूमेंट के लिए यूज़ किया है और आर्ग्यूमेंट के रूप में अप टाइम कमांड चला रहे हैं। तो दोनों ही केस में इसने हमें जो रिजल्ट है वो सेम शो किया है, लेकिन पहले वाले केस में हमने कमांड मॉड्यूल का यूज़ किया था, दूसरे वाले केस में हमने रो मॉड्यूल का यूज़ किया है। ये डिफरेंस है दोनों के बीच में। तो हमें कब कमांड मॉड्यूल यूज़ करना है, कब रो मॉड्यूल यूज़ करना है, इसके बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ आप कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान से समझनी है। जो कमांड मॉड्यूल है ये तभी काम करेगा अगर पाइथन का 2.4 या हायर वर्जन आपके नोड मशीन्स में पहले से इंस्टॉल होगा। तो यहाँ कमांड मॉड्यूल के लिए एक डिपेंडेंसी है कि पाइथन आपके नोड मशीन्स में होना चाहिए और उसका वर्जन भी 2.4 या उससे अबव होना चाहिए। दूसरा एक ड्रॉबैक ये है कमांड मॉड्यूल का कि आप यहाँ मल्टीपल कमांड्स को एग्जीक्यूट नहीं कर सकते हैं। उस केस में फिर आपको रो मॉड्यूल यूज़ करना होगा। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मल्टीपल कमांड्स अगर हम एग्जीक्यूट करते हैं कमांड मॉड्यूल का प्रयोग करते हुए तो क्या होता है। तो यहाँ मैं Ansible फिर ग्रुप का नाम डेव ग्रुप पे चला रहा हूँ, हाइफन एम लगा रहा हूँ, कमांड जो मॉड्यूल है वो मैं यूज़ कर रहा हूँ, हाइफन ए लगा रहा हूँ आर्ग्यूमेंट के लिए, और मैं कंट्रोल ऑपरेटर यूज़ कर रहा हूँ, स्प्लिट कर रहा हूँ, कमांड दो कमांड चला रहा हूँ एक साथ, अप टाइम और एल एस बी एल के। तो देखिए जैसे ही मैंने ये कमांड यहाँ रन करने की कोशिश की, इसने हमें एरर दे दिया, रेड कलर में शो किया है R C one. R C one का मतलब है रिटर्न कोड वन, यानी कि एरर है, फेल्ड हो गया है हमारा ऑटोमेशन जो हम करना चाह रहे थे। अब यहीं आप इस काम को अगर रो मॉड्यूल से करते हैं तो देखिए क्या होगा। तो Ansible डेव फिर हाइफन एम फिर रो, क्योंकि रो मॉड्यूल का यूज़ कर रहे हैं, हाइफन ए लगा रहे हैं और मल्टीपल कमांड्स एग्जीक्यूट कर रहे हैं अप टाइम और एल एस बी एल के। तो दोनों ही नोड्स में हमें बाकायदा जो अप टाइम है और जो हमारी जो डिस्क्स हैं, यानी कि जो ब्लॉक डिवाइसेज हैं, उनकी इन्फॉर्मेशन यह प्रिंट करके दे रहा है। तो मल्टीपल कमांड्स भी चला सकते हैं। तो जो रो मॉड्यूल है उसके लिए पाइथन वगैरह की ज़रूरत नहीं होती, ये लो लेवल पे काम करता है काफ़ी। तो जो मल्टीपल कमांड्स हैं वो आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं रो मॉड्यूल की हेल्प से। अब आगे चलते हैं जो नेक्स्ट मॉड्यूल है उसकी तरफ। नेक्स्ट मॉड्यूल है शेल मॉड्यूल। शेल मॉड्यूल को हम यूज़ करते हैं रिमोट कमांड को एग्जीक्यूट करने के लिए, जैसे कि कोई नई शेल अगर हमें ओपन करनी है या कोई स्क्रिप्ट वगैरह अगर हमें एग्जीक्यूट करनी है अपनी नोड पे, तो उसके लिए हम शेल मॉड्यूल का यूज़ करते हैं। तो चलिए पहले एक यहाँ स्क्रिप्ट फाइल बना लेते हैं अपने सर्वर में, टेस्ट के नाम से, टेस्ट डॉट एस एच। और यहाँ हम सबसे पहले आपको मालूम ही है लिखेंगे हैश बैंग, जो शेल हम यूज़ कर रहे हैं बिन बैश वो मेंशन करेंगे, और यहाँ हम इसमें लिखते हैं हेलो वर्ल्ड। फाइल को सेव कर लेते हैं। तो यहाँ हमने एक फाइल बना ली है अपने सर्वर में। इस फाइल को अब हम कॉपी करना चाहते हैं अपनी नोड मशीन्स के अंदर। कॉपी मॉड्यूल का इसके लिए हम प्रयोग करेंगे। तो यहाँ से हम इसको कॉपी कर देते हैं कॉपी मॉड्यूल का यूज़ करते हुए रूट की होम डायरेक्टरी में, और इस पर साथ में जो परमिशंस हैं वो हम लगा रहे हैं सेवन फाइव फाइव, मतलब ये एग्जीक्यूटेबल बन जाए। तो हम एक ही बारी में ये काम कर दे रहे हैं। तो नोड मशीन्स में हमने ये फाइल कॉपी कर दी है। इसके बाद इस फाइल को हमें एग्जीक्यूट करना होगा। तो इस फाइल को हमें एग्जीक्यूट करने के लिए शेल मॉड्यूल का यूज़ करना पड़ेगा। सेल से रिलेटेड अगर कोई काम हमें करना है तो शेल मॉड्यूल उसके लिए यूज़ किया जाता है। तो हम लिखेंगे Ansible, फिर हम लिखेंगे ऑल, यानी कि जिन नोड्स पे हमें ये काम करना है, फिर हाइफन एम लगाएंगे, मॉड्यूल में लिखेंगे शेल, हाइफन ए लगाएंगे और आर्ग्यूमेंट में उसका पूरा पाथ डिफाइन करेंगे जो भी फाइल हमने वहाँ कॉपी की है। तो रूट की होम डायरेक्टरी में टेस्ट डॉट एस एच के नाम से हमने क्रिएट की है। एंटर प्रेस करेंगे तो ये फाइल वहाँ एग्जीक्यूट हो जाएगी और ये हेलो वर्ल्ड प्रिंट करके देगी। और जो एरर का रिटर्न कोड है वो जीरो है, इसका मतलब ये जो चेंजेस हैं ये इंप्लीमेंट हुए हैं, येलो कलर में हमें शो कर रहा है। तो आर सी जीरो मतलब रिटर्न कोड जीरो और इसका मतलब जो एग्जीक्यूशन है वो सही से हुआ है, एग्जीक्यूशन है सक्सेसफुली टेकन प्लेस। इस तरीके से आप शेल मॉड्यूल का यूज़ कर सकते हैं। अब जो नेक्स्ट मॉड्यूल है उसका नाम है फाइल मॉड्यूल। फाइल मॉड्यूल का जो है प्रयोग किया जाता है फाइल्स और डायरेक्टरीज के लिए। और जैसे कि जो काम हम नॉर्मली करते हैं, touch command, M K D I R command, C H mod command, C H own command, C H G R P, या लिंक्स क्रिएट करना एल एन कमांड का यूज़ करते हुए, या आर एम या R M D I R commands का यूज़ करते हुए, वो सारा काम हम फाइल मॉड्यूल की हेल्प से कर सकते हैं। तो सपोज कीजिए मैं एक डायरेक्टरी क्रिएट करना चाहता हूँ नोड मशीन्स में किसी पर्टिकुलर लोकेशन में, तो वो काम मैं कैसे करूँगा वो मैं अब आपको बता देता हूँ। उसके लिए हम फाइल मॉड्यूल का प्रयोग करेंगे। तो हम लिखेंगे Ansible, उस ग्रुप का नाम लिखेंगे जिस पे ये काम हम करने वाले हैं, हाइफन एम लगाएंगे मॉड्यूल के लिए। मॉड्यूल में हम फाइल मॉड्यूल यूज़ करेंगे, तो हम लिखेंगे यहाँ फाइल, फिर हाइफन ए लगाएंगे आर्ग्यूमेंट के लिए, फिर हम उसके बाद आर्ग्यूमेंट में पाथ डिफाइन करेंगे उस डायरेक्टरी का कि किस नाम से और किस लोकेशन में हम ये डायरेक्टरी बनाने वाले हैं। तो पाथ जो है वो मैं लिख देता हूँ slash T M P slash data, यानी कि डेटा के नाम से टी एम पी डायरेक्टरी में एक डायरेक्टरी हम क्रिएट करने वाले हैं। और यहाँ हम फाइल क्रिएट कर रहे हैं या डायरेक्टरी, तो वो स्टेट वाले फील्ड में हमें डिफाइन करना होगा। तो स्टेट में मैंने लिख दिया डायरेक्टरी, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ टी एम पी में एक डेटा नाम की डायरेक्टरी क्रिएट हो जाएगी। देखिए येलो कलर में इसने हमें स्टेटस शो किया है आउटपुट का, तो यानी कि काम जो है वो हो चुका है। वहीं अगर आप कोई गलत इनपुट दे देते हैं, जैसे कि सपोज कीजिए स्टेट में क्या लिखना है मुझे नहीं पता, स्टेट में मैंने कुछ गलती कर दी, ये गलती जानबूझ के भी की जा सकती है और हो सकता है कि ये गलती से हो गई हो मिस्टेक, तो मैंने स्टेट में कुछ उल्टा सीधा ऐसे ही लिख दिया है। तो जब मैं एंटर प्रेस करूंगा तो ये बाकायदा मुझे सजेस्ट करेगा कि आपने कुछ गलती की है। देखिए यहाँ देखिए, value must be absent, directory file hard link touch get, यानी कि ये जो मैंने लिखा है गलत है। इसकी जगह यहाँ क्या लिखा जा सकता था, एब्सेंट लिखा जा सकता था, डायरेक्टरी लिखा जा सकता था, फाइल लिखा जा सकता था, हार्ड लिखा जा सकता था, लिंक लिखा जा सकता था। तो ये बाकायदा सजेस्ट करता है। इतनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस Ansible में आ चुकी है कि आपको ये सजेशंस दे कि आप क्या ऑप्शंस वहाँ यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ हमने क्योंकि ऑलरेडी पिछली कमांड में ही वहाँ डायरेक्टरी लिख दिया था तो डायरेक्टरी क्रिएट हो भी गई थी। अब उसको वेरीफाई कर लेते हैं कि डायरेक्टरी जो हमने वहाँ बनाई थी वो है या नहीं। तो हम यहाँ लिखते हैं एंसिबल हाइफन एंसिबल के बाद लिखते हैं ऑल, फिर हाइफन एम, फिर हाइफन एम लगाने के बाद लिखते हैं कमांड हाइफन ए, और यहाँ हम लिस्ट कर रहे हैं उस डायरेक्टरी को, तो एल एस हाइफन डी और जो उसका पाथ था वो था T M P data, enter press कर देते हैं। तो देखिए टी एम पी डेटा के नाम से डायरेक्टरी वहाँ क्रिएट हो चुकी है, इसने हमें स्टेटस में शो कर दिया है। वहीं अगर आप इस डायरेक्टरी को रिमूव करना चाहते हैं तो आप स्टेट में एब्सेंट लिख देंगे डायरेक्टली और वो डायरेक्टरी वहाँ से हट जाएगी। देखिए एंसिबल, फिर ग्रुप का नाम, हाइफन एम लगा के फाइल मॉड्यूल यूज़ करेंगे, फिर हाइफन ए लगाएंगे आर्गूमेंट के लिए, पाथ डिफाइन करेंगे और स्टेट में लिखेंगे एब्सेंट। एब्सेंट का मतलब है डायरेक्टरी को हटा दो। येलो कलर से शो किया है आउटपुट, यानी कि जो चेंजेस हैं वो हो चुके हैं। दोबारा वेरीफाई करते हैं तो डायरेक्टरी वहाँ से देखिए हट चुकी है। इसने रिटर्न कोड जीरो या वन नहीं दिया, टू दिया है। इसका मतलब कमांड तो चली है लेकिन वहाँ वो डायरेक्टरी है ही नहीं, इसलिए रिटर्न कोड टू इसने हमें यहाँ शो किया है। इसी तरीके से आप परमिशंस वगैरह अगर डिफाइन करना चाहते हैं, ओनर ग्रुप ओनरशिप डिफाइन करना चाहते हैं, वो भी आप एक साथ ही कर सकते हैं। तो आप एंसिबल के बाद ग्रुप का नाम लिखेंगे, फिर हाइफन एम लगाएंगे, फिर फाइल मॉड्यूल का यूज़ करेंगे, हाइफन ए लगाएंगे और आर्ग्यूमेंट में आप पहले पाथ डिफाइन करेंगे, स्टेट डिफाइन करेंगे, मोड में उसकी परमिशंस डिफाइन करेंगे, ओनर और ग्रुप डिफाइन करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे, तो उसी के अकॉर्डिंगली ये सारी चीज़ें वहाँ आपको करके दे देगा। अब क्योंकि फाइल मॉड्यूल जो है वो काफ़ी बड़ा मॉड्यूल है, मुझे नहीं पता कि इसमें कौन-कौन से ऑप्शंस, कौन-कौन से आर्ग्यूमेंट्स मुझे यूज़ करने को मिल जाएंगे, तो मुझे आइडियली इसका डॉक्यूमेंटेशन पढ़ लेना चाहिए। तो एंसिबल हाइफन डी ओ सी और फाइल में लिख देता हूँ, तो यहाँ देखिए इस मॉड्यूल की पूरी डिटेल आ जाएगी, इसका नाम क्या है, इसका डिस्क्रिप्शन भी यहाँ इसने शो कर दिया है, इसमें जो यूज़ होने वाले ऑप्शंस हैं वो भी इसने हमें शो कर दिए हैं, एट्रीब्यूट्स कौन-कौन से हम इसमें यूज़ कर सकते हैं वो सारी चीज़ें इसने हमें शो कर दी हैं और नीचे एग्जाम्पल्स भी शो किए हैं। तो इस तरीके से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। आपको Ad-Hoc Commands Modules की अच्छी नॉलेज होना ज़रूरी है, तभी आप प्ले बुक्स में उसका यूज़ कर पाएंगे। अब एक और लास्ट आज के सेशन का मॉड्यूल हम ले लेते हैं जिसका नाम है फेच मॉड्यूल। बहुत लंबा सेशन हो चुका है मुझे मालूम है, लेकिन क्योंकि, अ, मुझे मालूम है कि आप अब तक बने हुए हैं तो मैं बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ आपका। लास्ट मॉड्यूल आज का कवर करते हैं, फेच मॉड्यूल। फेच मॉड्यूल जो है वो कॉपी मॉड्यूल का उल्टा है। यहाँ हम अपनी नोड मशीन से कोई फाइल कॉपी कर रहे हैं अपने सेंट्रल सर्वर में। अभी तक हम क्या कर रहे थे, सेंट्रल सर्वर से कॉपी कर रहे थे नोड मशीन्स में। अब हमें डेटा जो है फेच करना है नोड मशीन से सेंट्रल सर्वर के अंदर। तो फेच मॉड्यूल का कैसे इस्तेमाल करेंगे वो मैं आपको करके दिखा देता हूँ।
तो Ansible, उसके बाद ग्रुप का नाम लिख देते हैं, फिर हाइफन एम लगा देते हैं, एम का मतलब है मॉड्यूल। फिर यहाँ मैं लिखूँगा फैच, क्योंकि फैच मॉड्यूल का हम यहाँ यूज़ करने वाले हैं। फिर हाइफन ए लगाएंगे आर्ग्यूमेंट के लिए, और यहाँ हम जो ETC के अंदर रेड हैट रिलीज नाम की फाइल है नोड मशीन्स में, उसको कॉपी करने वाले हैं अपनी इस सेंट्रल सर्वर के अंदर रूट की होम डायरेक्टरी में बैकअप नाम की डायरेक्टरी एक बन जाए उसके अंदर। तो उसके लिए आर्ग्यूमेंट में हम क्या लिखेंगे, सोर्स यानी कि जो नोड मशीन में फाइल है जिसको हम कॉपी करना चाह रहे हैं उसका पाथ लिखेंगे ETC red hat release, और डेस्टिनेशन में कहाँ ये कॉपी हो जाए, बैकअप नाम की डायरेक्टरी में, हमारी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी जो है यानी कि रूट की जो डायरेक्टरी, जो Nehra Classes नाम के यूजर की डायरेक्टरी है उसमें। एंटर प्रेस करेंगे तो ये बाकायदा यहाँ कॉपी हो जाएगी। अब हम अगर लिस्ट करते हैं यहाँ फाइल्स और डायरेक्टरीज को तो देखिए बैकअप नाम की डायरेक्टरी बन चुकी है। इसके अंदर अगर हम जाएं और लिस्ट करें फाइल्स को और डायरेक्टरीज को तो यहाँ देखिए नोड वन नोड टू के नाम से अलग अलग डायरेक्टरीज बन गई हैं। अब जितनी भी आपकी नोड मशीनें रही होंगी उतनी डायरेक्टरीज आपको यहाँ देखने को मिलेंगी। इसके अंदर चले जाते हैं नोड वन वाली डायरेक्टरी के अंदर, फिर लिस्ट करते हैं तो देखिए यहाँ ETC के नाम से इसने बनाया है क्योंकि ETC से अन, के अंदर से इसने इसको कॉपी किया था, तो पूरा डायरेक्टरी की जो हायरार्की है उसने इसको फॉलो करते हुए कॉपी किया है। अब इसके अंदर चले जाते हैं ETC directory के अंदर, फिर लिस्ट करते हैं, देखिए रेड हैट रिलीज नाम की फाइल यहाँ हमें शो कर दी है, और इसको अगर हम ओपन करते हैं तो इसमें बाकायदा वो पूरी इन्फॉर्मेशन है जो वहाँ हमें देखने को मिल रही थी। तो इस तरीके से हम फैच मॉड्यूल के थ्रू अपनी मैनेज नोड से डायरेक्टली कॉपी कर सकते हैं फाइल को अपने Ansible सर्वर पे। जो लास्ट मॉड्यूल था हालांकि वो था गेट यूआरएल मॉड्यूल, वो मैं आपको दिखाना चाह रहा था। चलिए मैं दिखा देता हूँ, आप लोग तैयार हैं? एक और मॉड्यूल अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो एक बार देख लेता हूँ कि क्या कहानी है, कितने लोग हमारे साथ लाइव फीड में हैं। 116 लोग जुड़े हुए हैं, बहुत अच्छे। एक और मॉड्यूल ले लेते हैं, लास्ट मॉड्यूल है get URL. Get URL module जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉड्यूल है, इसका हमें यूज़ करने को मिलता है जब हम किसी फाइल को किसी यूआरएल के थ्रू डाउनलोड करने की कोशिश करते हैं लोकली अपनी मशीन में, और ये काम अगर हमें मैनेज नोड में करना हो तो हम कैसे करेंगे। तो गेट यूआरएल मॉड्यूल जो है आज के Session का लास्ट मॉड्यूल जो मैं अभी लेना चाह रहा हूँ आज के Session में, इसका हम यूज़ कर लेते हैं गेट यूआरएल मॉड्यूल का। तो किसी फाइल को अगर हम उसके यूआरएल की मदद से कॉपी कर रहे हैं लोकली अपनी नोड मशीन में, वो हम कैसे करेंगे Ansible Ad-Hoc Command से, वो मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो हम पहले उसके लिए लिखेंगे Ansible, फिर ग्रुप का नाम लिखेंगे, मैं ऑल लिख देता हूँ सारी मशीन्स में अगर मुझे ये काम करना है तो। फिर मैं लिखूंगा यहाँ हाइफन एम और उसके बाद मॉड्यूल का नाम है गेट यूआरएल, फिर लिखूंगा हाइफन ए, और हाइफन ए लिखने के बाद मैं सिंगल कोट्स में उसका यूआरएल डिफाइन करूंगा और उसको मुझे कहाँ कॉपी करना है वो चीज़ मैं उसके डेस्टिनेशन वाले आर्ग्यूमेंट में मेंशन कर दूंगा। देखिए यूआरएल, जो यूआरएल है फाइल का वो मैंने मेंशन कर दिया है और उसकी जो डेस्टिनेशन की लोकेशन है, मतलब किस लोकेशन में मुझे इसे कॉपी करना है वो मैंने मेंशन कर दिया है। अब यहाँ एक फाइल है, बहुत ही पॉपुलर फाइल है, आप लोगों को पता भी होगा इसका, वो मैं पहले आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ से डिस्प्ले कैप्चर कर लेते हैं। देखिए लिनक्स फन की नाम की एक फाइल है, पॉल कॉबेट जी की फाइल फाइल है, पीडीएफ फाइल है लिनक्स सीखने के लिए। इसको मुझे डाउनलोड करना है, यह फ्रीली अवेलेबल है। इसी से मैं आपको R R H L nine eight सारे जितने भी रेड हैट के सर्टिफिकेशन के कोर्सेज हैं उनको जो बिगनिंग है वो इसी बुक से मैंने करवाई है। तो ये बुक हम आपको बताते हैं कि आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, इसका यूआरएल मैंने वहाँ दिया है, इसको मैं डाउनलोड करना चाह रहा हूँ। तो इसको आप कैसे डाउनलोड करेंगे, गेट यूआरएल मॉड्यूल का यूज़ करते हैं, वो मैं वो मैं अब आपको बता रहा हूँ यहाँ पे। तो आपने यहाँ Ad-Hoc Commands में बाकायदा गेट यूआरएल मॉड्यूल का नाम लिख दिया है और हाइफन ए आर्ग्यूमेंट के अंदर आपने इसका यूआरएल और इसका डेस्टिनेशन पाथ मेंशन कर दिया है। एंटर प्रेस करेंगे तो ये फाइल बाकायदा डाउनलोड हो जाएगी इंटरनेट से आपके उस लोकेशन में जो आपने डिफाइन की होगी। देखिए ये फाइल कॉपी हो चुकी है नोड मशीन में। तो एक बार चलते हैं नोड मशीन की टीएमपी डायरेक्टरी में, लिस्ट करते हैं। लिस्ट कर दिया तो देखिए यहाँ लिनक्स फन के नाम से ये फाइल आ चुकी है। वापस आ जाते हैं अपने सर्वर पर और <clears throat> मेरे पास एक ग्रब का डॉक्यूमेंटेशन है हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, अगर वो मुझे कॉपी करना है तो उसको कैसे करेंगे, सिंपली गेट यूआरएल वाले ऑप्शन की जगह उसका यूआरएल मेंशन कर देंगे। मैंने मेंशन कर दिया है, डेस्टिनेशन जो है वो मैंने दे दिया है टीएमपी में ग्रब डॉट टी के नाम से ये कॉपी हो जाए। अब अगर किसी फाइल पे परमिशंस हैं, मतलब पासवर्ड वगैरह लगा हुआ है डाउनलोड करने के लिए, तो वो ऑप्शंस भी आप यहाँ इसमें डिफाइन कर सकते हैं। उसकी भी जो क्या कह सकते हैं फीचर है वो आपको यहाँ देखने को मिलता है गेट यूआरएल मॉड्यूल के अंदर। एंटर प्रेस करेंगे, इसने एरर दे दिया, this task has extra extra parameters which is locally allowed, which is only allowed in the following modules. अच्छा, इसमें एरर इसलिए आई है क्योंकि मैंने यहाँ स्पेस दे दिया था। वही मैं कह रहा हूँ कि एक्स्ट्रा पैरामीटर्स तो मैंने डिफाइन ही नहीं किए। तो यहाँ हर चीज़ आपको ध्यान से करनी है। अब देखिए इस बार कोई एरर ये हमें शो नहीं करेगा। अच्छा है कि ट्रबल शूटिंग साथ साथ हम करते हुए चल रहे हैं। तो ये येलो कलर में शो हो रहा है, यानी कि जो चेंजेस हैं वो इंप्लीमेंट हुए हैं और जो फाइल है वो डाउनलोड हुई है। वेरीफाई कर लेते हैं एक बार कि ये फाइल कॉपी हुई है या नहीं। तो चलते हैं अपने नोड मशीन में और टीएमपी डायरेक्टरी में हम ऑलरेडी हैं, यहाँ लिस्ट कर लेते हैं। देखिए ग्रब डॉट टी एक्स टी के नाम से यहाँ फाइल आ चुकी है। तो इस तरीके से आप गेट यूआरएल मॉड्यूल का यूज़ कर सकते हैं। अब इस मॉड्यूल का डॉक्यूमेंटेशन अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें आपको बहुत सारे दूसरे ऑप्शंस भी मिल जाएंगे। देखिए Ansible D O C get U R L अगर आप करते हैं तो देखिए यहाँ इसका नाम, इसका डिस्क्रिप्शन आपको देखिए यहाँ दिखा रहा है। और यहाँ कौन कौन से ऑप्शंस हैं, यहाँ देखिए एट्रीब्यूट्स है, बैकअप है, चेकसम है, क्लाइंट सर्टिफिकेट है, क्लाइंट की है, डेस्टिनेशन है, फोर्स है, और यहाँ इसमें पासवर्ड वगैरह का भी ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। आप इसको कॉपी करते समय ऑनर मोड वगैरह सारी चीज़ें, परमिशंस वगैरह डिफाइन कर सकते हैं। देखिए यूआरएल पासवर्ड, अगर पासवर्ड लगा हुआ है तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप ये सारे मॉड्यूल्स यूज़ कर सकते हैं Ansible Ad-Hoc Commands में। अब लाइन इन फाइल मॉड्यूल जो है, मतलब मॉड्यूल नंबर एट से लेके आगे के जो मॉड्यूल हैं वो हम आने वाले सेशंस में कवर करेंगे। मैं और ज़्यादा आपको नहीं पकाना चाहता हूँ और मैं अपनी इन मशीन्स को भी बंद कर दूँ। तो यहाँ से पावर ऑफ कर देते हैं अपनी मशीन्स को और फिर मैं वापस आके आपके कमेंट्स लेने की कोशिश करूँगा। तो मुझे उम्मीद है कि आज के इस Session से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें रही होंगी जो आपके लिए नहीं होंगी, काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होंगी जिनके बारे में आपको थोड़ा थोड़ा पहले से पता भी होगा, लेकिन आज और बेहतर तरीके से आप उसको समझ पाए होंगे। तो अगर आपको हमारा आज का Session पसंद आया हो तो आप चाहें तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं। ये ट्रेनिंग हम आपके लिए लेकर आते हैं मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को नौ बज के तीस मिनट पर इंडियन टाइम के हिसाब से। वहीं अगर आपको RHCSA या सर्वर्स वाली ट्रेनिंग के वीडियोज़ को एक्सेस करना है तो आपको स्टैंडर्ड लेवल और एक्सटेंडेड लेवल की रेस्पेक्टिवली मेंबरशिप ज्वाइन करनी होती है। मेंबरशिप ज्वाइन करने के लिए आप चाहें तो ज्वाइन बटन पर क्लिक कर सकते हैं, आप चाहें तो पिंड यूआरएल पर क्लिक करके भी मेंबरशिप ज्वाइन कर पाएंगे। और मेंबरशिप ज्वाइन करने के बाद आपको वीडियोज़ और स्टडी मटेरियल का गूगल ड्राइव पे एक्सेस मिल जाएगा। और अगर आपको कहीं इश्यूज़ हैं तो आप अपनी क्वेरीज पोस्ट कर सकते हैं इन वीडियो के कमेंट बॉक्सेस में, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में या फिर टेलीग्राम ग्रुप में भी। हम अपने उन मेंबर्स को जो हमें सपोर्ट करते हैं रिमोट सपोर्ट प्रोवाइड करने का भी काम करते हैं। अब मैं वापस आ जाऊंगा, आपके कमेंट्स लूँगा, आपके जो डाउट्स होंगे उनको रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगा। और साथ ही साथ जो लोग हमारे साथ अभी तक जुड़े हुए हैं वो लोग एक बार अपना नाम लिख दें, उन लोगों को स्टडी मटेरियल का लिंक प्रोवाइड करने का भी मैं काम करने वाला हूँ। तो एक बार थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ, थक गया हूँ बोलते बोलते। ये ट्रेनिंग फ्री ऑफ कॉस्ट मैं डिलीवर करना चाह रहा था, फ्री ऑफ कॉस्ट ही डिलीवर करूँगा, मेंबरशिप नहीं लगाना चाहता हूँ। थोड़ा सा समय दीजिएगा। बहुत सारे कमेंट्स आए हैं। ओंकार शुक्ला जी, नरेंद्र भाई, संजीव भाई, अनीक जी, अखिलेश भाई, हिमांशु गोयल जी, अजीत भाई, एंटरटेनमेंट, मोहम्मद सलमान जी, विनायक कुंडू, हिमांशु गुलाटी, सोवन दत्ता जी, हरेंद्र जी, अक्षय सोनी जी, जितेंद्र भाई, अक्षय भाई, अनिरुद्ध भाई, राजीव भाई, तन्मय जी, समसारा जी, अमित पांडे, Omkar Shukla ji, Arun Thakur, Akhilesh Pal ji, A F S today, Sawant Tyagi, Purvi ji, Mukesh Kumar ji, great Agresh ji, red hat education यानी कि कौशल किशोर, रिंकू जी, अनीक अहमद जी, अजय भाई, अखिलेश जी, आतिफ भाई, सिंघू संदीप जी, हैंगआउट बड़ी जी, तन्मय दास जी, हरेंद्र रावत जी, राहुल कृपलानी जी, सभी को गुड इवनिंग। विवेक जी, सौरभ जी, फ़ारूक जैदी जी, रिंकू जी, विकास जी, ऐतराज खान जी, जी के राठौर जी, तापस समल जी, सावंत त्यागी जी, रिजवान अहमद जी, गुड इवनिंग सिंघू संजीव जी, विश्वनाथ नवीन जी, जोएब भाई, आशुतोष जी, हैदर अली, आतिफ शहजाद, अमित सिंह, Paranthe Bhavnesh, movies time, Atif administrator, good evening, Narendra Saini ji, Saini ji, Tanmay Das ji, Amit ji, Pooja ji, Vishwanath ji, Nitish Bhatt ji, Mohammad Hamad, Vikas Singh ji, Nitish ji, Ahmad ji, Nitish Bhatt ji, Hamad Rizvi ji, Omkar Shukla ji, Tarun Kumar Pal भाई, Praveen Kumar ji, Rajshekhar ji, Greta Grace, good evening, Rajesh, Aneek, Gaurav, Ravi Sharma ji, cloud नजट भाई, नीतीश जी, शुभांकर माजी, संकेत दोषी जी, राजेश चिले ji sir looking for support while doing practical. बिल्कुल पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करते हैं, मैं सपोर्ट में कमी नहीं छोड़ूंगा। आपको पता ही है मैं कितना एक्टिव रहता हूँ। हमजा जी, सरीना जी, अहमद बाजवा जी, फैजान जी, हिमांशु गुलाटी, अंकित गुप्ता जी, नवीन शुक्ला जी, हैंगआउट बड़ी, अखिलेश जी। हाँ जी, मुझे मालूम है Nehra Classes में टाइप एरर थी तभी वो कमांड नहीं चली थी, चिंता मत कीजिए, वो सब कुछ कई बार गलतियाँ हो जाती हैं मैनुअली टाइप करते हुए। सचिन जी, अखिलेश यादव जी, राजीव के ध्यानी जी, हैदर अली, दीपिका चौधरी जी, हरेंद्र रावत जी, जितने भी लोगों का यहाँ नाम है वो लोग ग्रुप के मेंबर्स हैं, जिसका नाम नहीं होगा उसको हम ग्रुप से हटा देंगे। हमें सीरियस लोग चाहिए जो सीरियसली सीखना चाहते हैं। जब मैं इतना एफर्ट डाल रहा हूँ आपके लिए, आपको भी थोड़ा सा एफर्ट डालना चाहिए, इससे आपकी लाइफ बदल जाएगी, आपका पैकेज दुगना हो जाएगा। वो आप मुझे देने नहीं आएंगे, मुझे पता है, और मुझे चाहिए भी नहीं। आप बस Session ज्वाइन कर लें, वही हमारे लिए सबसे बड़ी ब्लेसिंग है। अमित सिंह जी, गिरिजेंद्र जी, मुकेश कुमार जी, अभिनंदन जी, तेजस भाई, रवि भाई, अहमद भाई, अमनदीप, यूज़र प्रसाद जी, सिंघू, अजय भल्ला जी, सोमन दत्ता जी, सुप्रिया जी, दुर्गा जी, रिंकू F S today, चलिए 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 चलिए, ठीक है, आपके हम नाम मिला लेंगे बाद में। सुमित कुमार जी, चलिए कमेंट्स लेते हैं। राहुल कृपलानी कह रहे हैं sir if we will edit the file then will again copy the same file और what will happen. अगर हम फाइल को एडिट करते हैं, फाइल में चेंजेस करते हैं तो चेंजेस इंप्लीमेंट हो जाएंगे। Cloud Najet ji, thanks for the awesome session, thank you so much Cloud Najet भाई, thank you so much, you are also doing a very good job. Movie time, how to copy data from one server to another within background. मैंने आपको अभी दिखाया फाइल को कॉपी करके, अभी आने वाले टाइम में और बहुत सारे मॉड्यूल्स में आपको दिखाऊंगा तो आपको सारी क्लैरिटी आ जाएगी। Haider Ali ji, you are excellent, thank you. Red Hat education, Kaushal Kishore, मुझे पता है आपका नाम। Programming Python, lot of built in modules, how do you remember with its argument. मैंने आपको बताया कि आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। लिनक्स की जो ब्यूटी है वो यही है कि आपको कुछ भी मेमोराइज नहीं करना है, आपको समझना है, आपको कॉन्सेप्ट को पकड़ना है। जिस तरीके से कि आपने जब लिनक्स नहीं सीखा था आपको कैसे पता कि पी डब्ल्यू डी कमांड से क्या होता है, एल एस कमांड से कैसे फाइल्स लिस्ट होती हैं, एम के डी I R से कैसे डायरेक्टरीज बनाते हैं। लेकिन बाद में आपको जब आपने उस पर काम करना शुरू किया तो आपको सारी कमांड ना केवल याद रही बल्कि आपको पता भी है कि किस काम के लिए कौन सी कमांड मुझे यूज़ करनी है। यही चीज़ Ansible के साथ है, जितना आप डॉक्यूमेंटेशन को गो थ्रू करेंगे, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे, आपको पता चलेगा। दूसरा, अगर कोई ऐसी चीज़ है जो आपको नहीं पता है कि इसके लिए कौन सा मॉड्यूल यूज़ करना है, तो आप बाकायदा पहले मॉड्यूल्स को लिस्ट कीजिए, उनका डिस्क्रिप्शन पढ़िए, आपको पता चलेगा कि इस मॉड्यूल का क्या यूज़ है। फिर उस मॉड्यूल का डॉक्यूमेंटेशन ओपन करिए, उसमें होने वाले यूज़ होने वाले ऑप्शंस को देखिए, उन ऑप्शंस को इंप्लीमेंट करने की कोशिश कीजिए। तो ये एक ऐसा जॉब नहीं है जो आप एक Session मेरा देखेंगे और आप एक एक्सपर्ट बन जाएंगे, नहीं, आपको इस टर्मिनल पर टाइम बिताना पड़ेगा। लिनक्स की जो जॉब है वो बहुत सीरियस जॉब है, लिनक्स सीखने में भी बहुत टाइम लगता है, <clears throat> Ansible automation सीखने में भी टाइम लगता है। अगर कोई आपसे कह रहा है कि मैं 20 घंटे में Ansible सिखा दूंगा, 30 घंटे में लिनक्स सिखा दूंगा, समझिए झूठ बोल रहा है। मैं बार बार ये चीज़ कहता हूँ, जितना आप इस काली स्क्रीन पर, इस टर्मिनल पर, कमांड लाइन पर टाइम बिताएंगे, उतना ज़्यादा एक्सपर्ट आप बन जाएंगे और आपको बाकायदा काम करते करते पता चल जाएगा कि ये वाला काम कौन से मॉड्यूल से आसानी से होना है। एक काम को करने के लिए 10 मॉड्यूल यूज़ हो सकते हैं, तो कौन से वाला बेस्ट है मेरे काम के लिए वो आपको तभी पता चल जाएगा जब आप उसको प्रयोग करना शुरू कर देंगे। तो आपको कुछ भी मेमोराइज करने की ज़रूरत नहीं है, आपको समझना है, आपको समझना है कि डॉक्यूमेंटेशन से कैसे हेल्प लेनी है, आपको समझना है कि डॉक्यूमेंटेशन में यूज़ होने वाले जो आर्ग्यूमेंट्स हैं, ऑप्शंस हैं, वो कैसे मुझे इंप्लीमेंट करने हैं। <clears throat> चलिए, तरुण कुमार यस बोल रहे हैं, हैदर अली, चंद्र भाई यस, दिनेश विज्जी, विकास सिंह, धीरज जी, ग्रेटा ग्रेस जी। चलिए सभी के कमेंट्स ले लिए हैं। जो लोग हमारे साथ लास्ट तक बने रहेंगे उनको सभी को स्टडी मटेरियल का लिंक प्रोवाइड किया जाएगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है। Thanks for the wonderful session कैसे कह रहे हैं रा, Rajesh ji, thank you so much. Mahendra Rathore ji thanks for the session. Amandeep ji thank you बोल रहे हैं, thank you, thank you Sachin भाई। सचिन सावंत त्यागी, वन मोर क्वेश्चन, अगर नोड पर मशीन रूट और नॉर्मल यूज़र दोनों पर पासवर्डलेस किया हुआ है, तो फिर Ad-Hoc Command कौन से यूज़र से रन होगी? Ad-Hoc Command उसी यूज़र से रन होगी जिससे आप कर रहे हैं, या अगर आप डिफाइन कर रहे हैं बिकम यूज़र में, तो जो अगर आपने बिकम यूज़र में डिफाइन किया है उससे रन होगी। दूसरी चीज़, पासवर्डलेस कभी भी रूट यूज़र से मत कीजिएगा, रिकमेंड नहीं किया जाता। नॉर्मल यूज़र से ही आपको Ansible को यूज़ करना चाहिए, तो रूट यूज़र का अकाउंट मत यूज़ कीजिएगा। <clears throat> Nazima Rahman kitchen nice session बोल रहे हैं। मनोज शर्मा जी कह रहे हैं great topic sir, I was waiting for the session, now I can perform many task in daily route daily routine in office, thank you. Next session से फ्री नहीं रहेगा, नेक्स्ट Session से फ्री रहेगा, आप लोग ज्वाइन करते रहेंगे तो सब कुछ फ्री रहेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी ये ट्रेनिंग। बस डाउनलोड मत कीजिएगा, जो भी देखना हो YouTube पे देखिएगा, मैं मेंबरशिप नहीं लगाना चाहता हूँ। आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो मुझे मजबूरी में मेंबरशिप लगानी पड़ेगी। Dheeraj ji thanks for the nice session, thank you. Great Grace ji thank you so much. Anirudh Verma ji thank you so much. अब जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सौ लोग हैं जो हमारे साथ लाइव फीड में अभी भी बने हुए हैं, इन सभी लोगों के लिए स्टडी मटीरियल जो भी मैं इतनी मेहनत से बना रहा हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रोवाइड करने वाला हूँ। लिंक आपको देने वाला हूँ, एक सेकंड का इंतजार कीजिएगा। यहाँ एक गूगल ड्राइव का लिंक मैं आपको प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा हूँ। <clears throat> इस लिंक को जब आप विजिट करेंगे, एक फॉर्म है वो आपको फिल करना है, आपको अपना नाम और अपनी मेल आईडी देनी है। जो लोग वहाँ अपना नाम, मेल आईडी और फ़ोन नंबर प्रोवाइड करेंगे उन सभी को स्टडी मटेरियल हम प्रोवाइड कर देंगे। और ये लिंक आप किसी दूसरे के साथ शेयर ना करें, हम उन्हीं लोगों को एक्सेस देंगे जो लाइव फीड में हमारे साथ हैं और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा हैं। अब जो नए लोग हैं यहाँ, जिन्हें उस व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा बनना है, जो सीरियस लर्नर्स वाला है, वो इसी फॉर्म को जब सबमिट करेंगे तो उन्हें उस ग्रुप का लिंक वहाँ ऑटोमेटिकली आ जाएगा, उससे वो ज्वाइन कर सकते हैं उस ग्रुप को। क्षितिज दास कह रहे हैं I am remove from the group. वो सभी लोग ग्रुप से रिमूव कर दिए गए थे जिनका नाम डिस्प्ले नहीं हो रहा था व्हाट्सएप में, तो प्लीज़ आप अपना नाम सेट कर लीजिएगा, आपको री ऐड कर दिया जाएगा। और अगर कोई ऐसा बंदा है जो ग्रुप में है और वहाँ आइडल बैठा हुआ है, यहाँ Session ज्वाइन नहीं कर रहा है, सपोर्ट नहीं कर रहा है, उसको हम रिमूव कर देंगे। जितने भी लोग ग्रुप में रहेंगे उन सभी लोगों को हम स्टडी मटेरियल और रिमोट सपोर्ट हर चीज़ प्रोवाइड करेंगे। वो सभी लोग वैल्यूएबल हैं हमारे लिए और उन सभी लोगों के कॉन्टैक्ट्स हमने सेव कर लिए हैं फ्यूचर रेफरेंस के लिए भी। विमल जी और हैदर अली जी, सोमन दत्ता जी ग्रेट Session बोल रहे हैं, thank you. Bhavesh भाई नॉलेजेबल Session बोल रहे हैं, thank you. Samsara ji nice session, you went so much detail, new topic on Ansible, new content collection and collection navigator. हाँ मुझे पता है, वो सब मैं कवर करूँगा, चिंता मत कीजिए। And I can't find any good documentation. Documentation मिल भी जाएगा ना तो उसको आपको समझाने वाला जब तक नहीं है आपको दिक्कत आती है। मैं सब कुछ कवर करूंगा समसारा जी, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए R H L nine पे ट्रेनिंग लेके आया हूँ। लोग बीस से पच्चीस हज़ार रुपये चार्ज करके भी आर एच एल नाइन पे प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं ये वाला कोर्स, आर एच एल एट ही पढ़ा रहे हैं नाइन के नाम पे।
फैज़न कह रहे हैं can't thank you enough sir, great session always. Thank you so much Faizan भाई, थैंक यू सो मच। तो आप में से जितने भी लोग हैं जो हमारे से स्टडी मटेरियल का सपोर्ट लेना चाह रहे हैं वो इस फॉर्म को सबमिट कर दीजिएगा फिल करके। और एक बार दोबारा से मैं आप लोगों से यहाँ रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक ना किया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिएगा। ये ट्रेनिंग कहीं और आपको नहीं मिलेगी Nehra Classes के अलावा, और ना कोई इतना डिटेल में आपको पढ़ाएगा, ना कोई इतना टाइम इन्वेस्ट करेगा। ये डॉक्यूमेंट्स बनाने में मुझे दो दो दिन लग जाते हैं, मैं रियली बता रहा हूँ आपको। तो <clears throat> आपको भी थोड़ा सा सपोर्ट करना चाहिए, आपको इसको शेयर भी करना चाहिए बाकी लोगों के साथ जो लोग पैसे देते हैं, बीस बीस पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये देते हैं इन ट्रेनिंग्स के लिए, और वहाँ अच्छा कंटेंट नहीं मिलता है, ना रिमोट सपोर्ट आपको कोई प्रोवाइड करता है। और मैं कुछ भी नहीं करता हूँ, मैं आपको जो है रिमोट सपोर्ट भी देता हूँ, आपको डॉक्यूमेंट्स भी प्रोवाइड करा रहा हूँ, आपसे कोई चार्ज भी नहीं ले रहा हूँ। बस ये रिक्वेस्ट है कि आप सपोर्ट करें और लाइव पे बने रहें, शेयर करें। ना कोई मेंबरशिप हम इस पर लगा रहे हैं, ना मैं कोई पर्सनल बैचेज रन कर रहा हूँ बाकी लोगों की तरह, जैसे लोग यहाँ पहले शोकेस करने के लिए पाँच वीडियो डालेंगे फिर कहेंगे भाई प्राइवेट में जूम पे आ जाओ, वो काम भी नहीं कर रहा हूँ। मैं कॉर्पोरेट trainings भी नहीं ले रहा हूँ, मैं यहाँ कोई भी ऐड या कोई इस तरह का काम नहीं कर रहा हूँ, प्रमोशंस नहीं कर रहा हूँ। मेरे पास डेली प्रमोशन की पाँच दस मेल आती हैं, मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि उससे कंटेंट की वैल्यू ख़त्म हो जाती है। अगर कोई मेरे मिसगाइड करने से वहाँ जाके फंस गया, मान लिया कि मैंने किसी का प्रमोशन कर दिया और वो गलत चीज़ निकली, तो उसमें फिर आप मुझे ही गालियाँ देंगे। तो वो सब काम मैं नहीं कर रहा हूँ, हम मतलब बिल्कुल चैरिटी वाला काम कर रहे हैं, तो आपको सपोर्ट करना चाहिए। How to integrate more modules in Ansible, सब कुछ कवर करेंगे भाई, चिंता ना किए करें। पहले हम जो ये मोस्ट पॉपुलर जो मॉड्यूल्स हैं उनको कवर कर लें। आने वाले टाइम में हम बहुत कुछ और भी आपके लिए करने वाले हैं, बहुत कुछ मैंने सोचा हुआ है। तो प्लीज़ आप पहले ये लिंक जो है इस पर जाएं, स्टडी मटेरियल के लिए ये डिटेल्स फिल कर दें, वहाँ से एक आपको एक्नॉलेजमेंट आएगा, आप उस ग्रुप में ज्वाइन हो जाएं और स्टडी मटेरियल का लिंक आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा, ऑलरेडी प्रोवाइड हो जाएगा, उस पर रिक्वेस्ट डाल दें तो स्टडी मटेरियल भी हम आपको दे देंगे। तो अब आज के Session में इतना ही है, और यहाँ बाकायदा हम क्रॉस वेरीफाई करेंगे जो जो लोग यहाँ थे और हमारे ग्रुप का हिस्सा हैं। अगर कोई ऐसा बंदा है हमारे ग्रुप में जो सेशंस ज्वाइन नहीं कर रहा है, उसको हम ग्रुप से हटा देंगे, उसका स्टडी मटेरियल का एक्सेस भी रिवोक करना करना हमें पड़ जाएगा। यहाँ तो सपोर्ट भी दे रहे हो, कोई नहीं देता। बिल्कुल हाँ जी अमित भाई, मुझे मालूम है, रिमोटली तो कोई सपोर्ट ही नहीं करता, कोई ट्रेनर अपना नंबर तक आपको नहीं प्रोवाइड करेगा जैसे पब्लिकली मैंने किया हुआ है। महफूज जी ग्रेट बोल रहे हैं, Abhinandan ji thank you so much, Chandra भाई thank you, Vishwanath ji thank you so much. तो आज के Session में अब इतना ही, लगभग डेढ़ घंटे से ज़्यादा हो गया है मुझे लगातार बोलते हुए।
अब बाकी मॉड्यूल्स जो हैं उनमें से कुछ मॉड्यूल्स को कवर करने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट Session में। और मैंने आपको बताया है कि 50 से 60 सेशंस हम लेके आएंगे, Ansible पूरा कवर करेंगे, न केवल RHCE certification के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। और Ansible को जब आप डेवऑप्स पढ़ते हैं उसमें इतना भी कोई नहीं पढ़ाता जितना डिटेल में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ। और मैं आने वाले टाइम में आपको प्रैक्टिकल्स भी करवाऊंगा, बाकायदा आपको जो है असाइनमेंट्स भी प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा। आप गिटहब पर अपनी प्लेबुक्स वगैरह को भी डाल पाएंगे। तो वो सारी चीज़ें हम कवर करेंगे आने वाले टाइम में, सपोर्ट बना के रखिएगा। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट Session में। नेक्स्ट Session में मैं आपके लिए कुछ और मॉड्यूल्स को कवर करूँगा। नेक्स्ट Session हम कंडक्ट करेंगे मंडे को नौ बज के तीस मिनट पे, तो टाइम से ज्वाइन कीजिएगा। तो नेक्स्ट Session में मिलते हैं, तब तक के लिए मेरी आपसे यही गुजारिश रहेगी कि आपने अगर वीडियोज़ को लाइक ना किया हो तो लाइक कर दें, शेयर ना किया हो शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब ना कर रखा हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, लिंक्डइन वगैरह पर ज़्यादा शेयर करें जिससे कि बाकी लोगों को तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँचे, उनको भी हेल्प मिले। और कम्युनिटी टैब भी विजिट करते रहा करें, उससे आपको बहुत नॉलेज वाली चीज़ें मिलती रहेंगी। अब मिलते हैं नेक्स्ट Session में मंडे को नौ बज के तीस मिनट पे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय Bharat, good night and take care everyone.